तरीके से करते करते थोड़े से एडवांस के टॉपिक, फिर थोड़े से अर्थमेटिक के टॉपिक करके सीजीएल के पहले हम अपने सभी चैप्टर्स को कंप्लीट करेंगे। हर चैप्टर में मैं आपको उसका बेसिक और उसके जितने भी फंडामेंटल्स हो गए वो सभी बता रहा हूँ ताकि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सके। बात करते हैं यहाँ पर इस सेशन में, तो इस सेशन में आपका जो है पूरा का पूरा बेसिक कंसेप्ट क्लियर होगा। जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर हम स्मार्ट अप्रोच भी जानेंगे, साथ में सवालों की प्रैक्टिस भी करेंगे और कुछ सवाल हम आपको होमवर्क भी देंगे। तो इसीलिए इसकी pdf डाउनलोड करने के बाद आराम से आप जो है यहाँ पर इसको क्वेश्चंस को लगाएंगे। तो सबसे पहला एकदम बेसिक से हम शुरुआत करते हैं, बचपन की यादें से एकदम समझ लीजिए, जहाँ पर बचपन में आपके क्लास में पढ़ाया जाता था ना, वहाँ से ये हमारा हो गया एक तरीके से आप मान लीजिए कि राइट एंगल ट्रायंगल। ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री का जो एक तरीके से इजाद हुआ वो कहाँ से हुआ, तो हम अगर बात करें यहाँ पर तो इसका इजाद अगर हम एक तरीके से कहें तो सारा का सारा जितना भी डेफिनेशन आता है वो आपके राइट एंगल ट्रायंगल से आता है। ट्रिग्नोमेट्री में यानी त्रिकोणमिति में कुल मिलाकर छह फंक्शन होते हैं, sine, cos, tan, sec, cosec, cot. ठीक है, और ये सभी का वैल्यू यहाँ पर हमारा किससे निकलता है, तो हमारा राइट एंगल ट्रायंगल से निकलता है। ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है दोस्त यहाँ पर, तो आप समझो आपको कुछ नहीं करना, आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है। अब ये जो राइट एंगल ट्रायंगल आप बनाओगे ना, तो राइट एंगल ट्रायंगल में यहाँ पर ये हमारा होता है थीटा। ठीक है, थीटा यहाँ पर जिस पे है इसको हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम बोलते हैं बेस। ठीक, थीटा के सामने वाला हमेशा क्या होता है, परपेंडिकुलर, यानी जिसको लंब भी बोलते हैं, और 90 के सामने वाला क्या होता है, हाइपोटेनस, जिसको कर्ण भी बोलते हैं। ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री में हमने आपसे क्या कहा कि हमें कुछ पढ़ने हैं छह फंक्शन। ठीक, और वो छह फंक्शन कौन कौन से हैं, तो सबसे पहला हो जाता है यहाँ पर साइन थीटा, यानी हमें इस थीटा के बारे में इसका साइन थीटा, फिर उसके बाद हमारा हो जाएगा कॉस थीटा, फिर उसके बाद हो जाएगा हमारा टेन थीटा। ठीक है, साइन कॉस टेन, और उसके बाद हमारा हो जाएगा सेक थीटा, फिर हमारा हो जाएगा या लिख लो यहाँ पर कॉसेक थीटा। ठीक, फिर उसके बाद हमारा हो जाएगा यहाँ पर सेक थीटा, और फिर उसके बाद हो जाएगा हमारा यहाँ पर कॉट थीटा। ठीक है, बचपन में हमारे गुरुजी हमें एक बात से याद कराया करते थे, जो हम भी आपको बोलेंगे कि मेरे भैया बात ध्यान रखो कि अगर आपको थीटा में ज़्यादा फंसना ना पड़े, ऐसा बहुत सारे बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज, तो आप यहाँ पर एक ट्रिक याद कर लेना, प्यारे बेटा पप्पू हाय हाय बोल। समझ में आ गया मेरे भाई बात यहाँ पे, प्यारे बेटा पप्पू हाय हाय बोल। ठीक है, यहाँ पर ये ऐसे भी याद कर सकते हैं, पंडित भोला प्रसाद हरी हरी बोलिए। अब बोलेंगे सर ये आपने क्या कहा, ये क्या ट्रिक है, कैसा ट्रिक है सर, इससे क्या होगा मेरे भाई, तो इससे यहाँ पर ये होगा कि जो ये P अपॉन एच है ना, ये हमारा है साइन का वैल्यू, यानी अगर आप साइन का थीटा निकालना चाहते हो तो परपेंडिकुलर को हाइपोटेनस से आप भाग कर दो, ये आपका साइन थीटा निकल जाएगा। उसी तरीके से अगर आप कॉस की वैल्यू निकालना चाहते हो तो बेस को हाइपोटेनस से भाग कर दो, ये आपका कॉस का थीटा निकल जाएगा। आप यहाँ टेन का वैल्यू निकालना चाहते हो तो परपेंडिकुलर को बेस से भाग कर दो, तो ये आपका टेन का वैल्यू निकल जाएगा। समझ गए मेरी बात को आप यहाँ पे।
क्या कह रहे हैं सर? नहीं नहीं, ठीक है। अब ये जो कॉसेक होता है ना, ये हमारे साइन का उल्टा होता है, ठीक है। ये क्या होता है? उल्टा होता है। तो P upon H का उल्टा कितना हो जाएगा? H upon P हो जाएगा सर। जो सेक होता है ना, वो हमारे कॉस का उल्टा होता है, यानी अगर B upon H है तो ये हमारा कितना हो जाएगा? H upon B हो जाएगा। और जो कॉट है वो हमारे टेन का उल्टा होता है, यानी P upon B है तो इसका उल्टा B upon P हो जाएगा दोस्त, ठीक है। तो आज के बाद कभी नहीं बोलना है पंडित भोला प्रसाद हरी हरी बोलिए, यानी साइन हो गया, कॉस हो गया, टेन हो गया, और इसका उल्टा कॉसेक हो गया, सेक हो गया, और एक तरीके से यहाँ पर आपका कॉट हो गया। यानी यहाँ पर जो वैल्यूज निकालनी है उसी के बारे में यहाँ पर कहा गया है। अब जैसे मान लीजिए हम सबसे पहला क्वेश्चन इसके ऊपर शुरुआत करते हैं ताकि आपको चीज़ें समझ में आ सके। एक और बात मेरे भाई, आप इस बात को ध्यान रखिएगा कि अगर ये कोण थीटा है ना, तो थीटा का यहाँ पर बेस ये वाली वैल्यू है, और अगर यहाँ ये परपेंडिकुलर तो थीटा के सामने जो होता है वो परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया है। बफरिंग होते रहती है थोड़ी बहुत, ये तो आप लोग का प्यार और सपोर्ट है। कोई सबसे पहला सवाल आपके सामने, क्या हो रहा है? बफरिंग हो रही है क्या? एक बार लाइव देख रहा है, पता है, इसीलिए वीडियो बफर कर रही है। <laughs> पक्का किसी ने वीडियो इतना शेयर कर दिया कि पाकिस्तान तक पहुंच गई है, और फिर वहां के भी लोग देख रहे हैं, इस वजह से ज्यादा बफरिंग हो रही है। हो गई भाई, अब ऑल ओके है? बताओ एक बार पहले। नमस्ते भाई, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। एक बार बताइए क्या वीडियो अभी भी बफर कर रही है? मेरे भाई अभी भी बफर कर रहा है क्या? स्टिल लैगिंग, वीडियो स्लो है। हम अपने वाईफाई वाले को सोचे गहराई दिखाएं, और फिर हम बोले कि सोचो जिस दिन क्या हो कि अगर हमारे यहाँ का वाईफाई ना चले और हमारे बच्चे तुम्हें यहाँ घुमाने फिराने लेकर आएं, और फिर उसके बाद तुम सोच डरता ही नहीं है। बताओ यार क्या वाईफाई लगा दिया। ओके है? कोई कह रहा है नो सर, कोई कह रहा है यस सर।
ओके है, चलो बहुत बढ़िया है। अब यहाँ पर जैसा कि हम आपसे कह रहे हैं कि आप यहाँ देखिए तो आपको कॉस बी का मान दिया गया है और आपसे यहाँ पर कॉसेक बी और कॉट बी का मान आपसे पूछा गया है, पूछा गया है और आपसे पूछा गया है, पूछा गया है। और ये सवाल सीजीएल के इसी बार के पेपर का पूछा गया सवाल है 19 अप्रैल 2022। तो अगर मेरे भाई इस साल के आपको एक नंबर देखो क्या होता है ना, आप लोग हो तो ट्रिग्नोमेट्री से तीन क्वेश्चन आते हैं तो सारा का सारा एक ही जगह से आ जाएगा, ऐसा नहीं है। ट्रिग्नोमेट्री के रेशियो से एक सवाल फिक्स होता है, ट्रिग्नोमेट्री हर एक एरिया को तो कॉस बी का मान दिया गया हमने, और हमने कहा कि देखो भैया बात ऐसी है कि बारे में चर्चा है तो कॉस की वैल्यू हमारी कितनी होती है, तो कॉस की वैल्यू हमारी बेस अपॉन हाइपोटेनस, यानी हमारा बेस कितना होगा तो पाँच होगा, हमारा हाइपोटेनस कितना होगा तो सात होगा। अब आप कि पाइथागोरस है क्या, हमारी x है तो पाइथागोरस के नियम परपेंडिकुलर का स्क्वायर यानी x का स्क्वायर प्लस पाइथागोरस थे। एक बार बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या? अभी देखिए अभी क्लियर है, अभी क्लियर है मेरे भाई, अभी क्लियर है बताइए, अभी बफरिंग का इशू है, क्लियर है दोस्तों बताइए एक बार।
ठीक है ना, बढ़िया है ना, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे। चलिए बहुत ही शानदार, तो हमारा सेशन जो है वापस से ओके हो चुका है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो हमने आपसे यहाँ पर ये कहा कि देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल है और ये राइट एंगल ट्रायंगल है मेरे भाई यहाँ पर, तो यहाँ पाइथागोरस का नियम लगेगा। पाइथागोरस एक बहुत बड़े गणित के विद्वान थे और उन्होंने हमें एक थ्योरम दिया था। उन्होंने कहा था कि देखो राइट एंगल ट्रायंगल होगा ना तो तुम्हारा ये परपेंडिकुलर का स्क्वायर जमा बेस का स्क्वायर बराबर होगा यहाँ पर किसके, हाइपोटेनस के स्क्वायर के। यानी अगर इन तीन में से किसी भी दो का मान दिया गया हो तो एक की वैल्यू हम निकाल सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर एक्स स्क्वायर की वैल्यू की बात करें यहाँ पर तो सात का स्क्वायर हो जाता है उनचास और पांच का स्क्वायर हो जाता है पच्चीस, घटा देंगे तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमारी चौबीस आ जाएगी। अगर हम दोनों साइड रूट करेंगे भाई मेरे, यहाँ पर भी रूट करेंगे यहाँ पर भी रूट, तो एक्स स्क्वायर का रूट एक्स हो जाएगा और चौबीस का रूट कितना हो जाएगा, तो चौबीस का जब आप रूट करोगे तो चार इंटू छः यानी दो रूट छः हो जाएगा भाई। समझ गए मेरी बात को आप यहाँ पे, यानी इस x की वैल्यू निकालनी बहुत जरूरी थी और x की वैल्यू हमारी कितनी आ गई है, तो दो रूट छः आ गई है। हम आपको पहला सवाल बिल्कुल बेसिक से बता रहे हैं ताकि आप सभी चीजों को समझ पाओ। तो ये हमारा पूरा का पूरा ट्रिपलेट आ गया और जब हमारा पूरा ट्रिपलेट आ गया तो हमें यहाँ कॉसेक बी और कॉट बी का मान बताना है, तो हम इन दो का मान बताएंगे। यहाँ पर सबसे पहले बोलेंगे कॉसेक बी और फिर उसके बाद हो जाएगा हमारा कॉट बी। तो मेरे भाई कॉसेक की वैल्यू क्या होती है, साइन का उल्टा होता है और साइन की वैल्यू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस है, तो इसकी वैल्यू हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर हो जाएगी। कॉट हमारा टेन का उल्टा है, टेन की वैल्यू परपेंडिकुलर अपॉन बेस है, तो ये वैल्यू हो जाएगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर। समझ गए। यहाँ पर हाइपोटेनस की वैल्यू देखिए कितनी है, सात है, तो यहाँ सात रख दिया। परपेंडिकुलर की वैल्यू देखिए कितनी है, दो रूट छह है, तो दो रूट छह रख दिया। प्लस बेस की वैल्यू देखिए कितनी है, पांच है, तो पांच रख दिया। और परपेंडिकुलर की वैल्यू देखिए दो रूट छह है, तो मेरे भाई यहाँ दो रूट छह रख दिया। फाइनली सात बटे दो रूट छह, पांच बटे दो रूट छह, यानी बोलेंगे सर बारह बटे दो रूट छह हमारा आ जाएगा। दो से हमने इसको काटा है छह बार में और रूट छह इसे कितनी बार में काटेगा, रूट छह बार में, तो करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, correct answer option number A आ जाएगा। ठीक है, हालांकि मैं इसको थोड़ा सा और शॉर्ट में लपेट सकता हूं। अब मैं इसको शॉर्ट में और बताऊंगा आपके कि पेपर में आपको इतना नहीं करना होता कि बैठ के आप इतनी चीजों को किए जा रहे हैं। पेपर में आप और शॉर्ट में कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन था इसीलिए हमने आपको पूरा बताया कि सबसे पहले दो वैल्यू दी गई थी तो तीसरा कैसे निकालेंगे, पाइथागोरस के नियम के हिसाब से। और तीसरी वैल्यू निकालने के बाद हम क्या करेंगे, तो फिर उसके बाद जो वैल्यू दी गई थी हमने उसको निकाल दिया। ठीक है, अब इसको और शॉर्ट में आप पेपर में कैसे कर सकते थे, आप यहाँ पर सीधा का सीधा बोलते कि देखो भाई बात ऐसी है यहाँ पर कि हमें किसकी वैल्यू दी गई है, तो हमें यहाँ पर एक तरीके से देखोगे तो कॉस की वैल्यू दी गई है और कॉस की वैल्यू दी गई है पांच बटे सात, यानी ये बेस है और ये हाइपोटेनस है, तो ये आपका बेस हो गया और ये आपका हाइपोटेनस हो गया।
आपको परपेंडिकुलर निकालना है, सीधा यहीं पर कर दो। सात का स्क्वायर उनचास, पांच का स्क्वायर पच्चीस और पच्चीस का रूट यहाँ देखो, ये कितना हो जाएगा, सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा, पांच का स्क्वायर हमारा पच्चीस हो जाएगा और इसका हम रूट लगा देंगे तो हमारा हाइपोटे ये परपेंडिकुलर आ जाएगा, यानी रूट चौबीस। रूट चौबीस को हम ये भी कह सकते हैं दो रूट छः कह सकते हैं, ठीक है। अब अगर आप यहां पर देखोगे तो बोलोगे कॉसेक बी और कॉट बी। कॉसेक बी मेरे भाई किसके बराबर होता है, तो यहां पर साइन का उल्टा यानी हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर, और कॉट हमारा किसके बराबर होता है, तो मेरे भाई यहां पर बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ठीक है, यानी hypotenuse plus base upon perpendicular हमें सीधा बताना है। क्या बताना है, तो H plus B upon P बताना है। हमने कहा ठीक है, हाइपोटेनस हमारा कितना है, तो हाइपोटेनस हमारा सात है, बेस हमारा कितना है पांच है, सात जमा पांच बारह, और बट्टे में परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा, दो रूट मेरे भाई छह हो जाएगा। दो से छह बार में खत्म, रूट से, से कितनी बार में खत्म, रूट छह बार में। आंसर सीधा ऑप्शन नंबर ए आने वाला है। जितने शॉर्ट में आप करना चाहें उतने शॉर्ट में आप कर सकते हैं, कैलकुलेशन बस आपका यहाँ पर डिपेंड करता है कि आपकी रफ्तार कितनी है। आइए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बनाइए। इस क्वेश्चन में आपसे कहा गया five sine theta minus four cos theta की वैल्यू हमारी जीरो है, थीटा का मान जीरो से लेकर नब्बे तक है, तो हमसे यहाँ पर इसका मान बोला गया है। सवाल किस में आया, तो इस बार के प्री में आपका ये क्वेश्चन आया है। हमने कहा ठीक है हम बताएंगे। अब यहां पर आपको इक्वेशन दिया गया है, यहां पर आप पता भी नहीं कर पाएंगे कि क्या वैल्यू है क्या नहीं है, थीटा का यहां कितना मान है और कितना नहीं है। तो हम सवाल को कैसे करेंगे, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं पेपर में। आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पर फाइव साइन थीटा रखना है मेरे भाई यहाँ, ठीक है। और ये जो माइनस फोर कॉस थीटा है इसको इक्वल के राइट साइड में भेजो तो ये आपका हो जाएगा फोर कॉस थीटा, ठीक है। हमने यहाँ पर कहा ठीक है हम रखते हैं साइन थीटा हो जाएगा, और ये कॉस थीटा जो मल्टीप्लाई में है ये यहाँ पर आके डिवाइड में हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी फोर बटे फाइव, ठीक। अब जरा जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया है उस क्वेश्चन में अगर आप देखिए तो साइन और कॉस और साइन और कॉस बस यही रिलेशन है, और जब यही रिलेशन है तो हम एक शॉर्ट काम यहाँ कर सकते हैं, और वो काम हम यहाँ क्या करेंगे, तो देखो साइन के सामने अगर चार है ना, देखो यहाँ पर हमें ट्रायंगल बनाने की जरूरत नहीं है, समझना मेरी बात को। बहुत बच्चे क्या करते हैं यहाँ पर ट्रायंगल बनाते हैं और ट्रायंगल बनाकर सवाल को सॉल्व करते हैं। मैं कह रहा हूँ यहाँ पर ट्रायंगल मत बनाओ, क्यों, अगर यहाँ साइन और कॉस के अलावा टेन कॉट कॉस से कुछ और होता तो ट्रायंगल बनाने की आवश्यकता होगी, सिर्फ साइन और कॉस का रिलेशन दिया गया है तो ट्रायंगल बनाने की आवश्यकता नहीं है। फिर आप यहाँ और शॉर्ट में कैसे जा सकते हैं, आप बोलेंगे सर देखो साइन के सामने चार है और कॉस के सामने पांच है, और रेशियो यानी रेशियो में एक छोटी सी बात यहाँ हमें ध्यान रखना होता है कि जिसके सामने जो होता है ना मेरे भाई वही उसका मान होता है। साइन के सामने चार है तो साइन की वैल्यू चार होगी, कॉस के सामने पांच है तो कॉस की वैल्यू पांच होगी। तो हमने यहाँ पर कहा कि इसकी वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, तो बोलेंगे पांच into sine theta, sine theta की वैल्यू चार है तो पांच इंटू चार हो जाएगा, प्लस दो into cos theta, cos theta की वैल्यू पांच है तो कितना बोलेंगे दो इंटू पांच हो जाएगा।
डिवाइड बाई मेरे भाई five sine theta, sine theta की वैल्यू फोर है तो बोलेंगे फाइव इंटू फोर हो जाएगा प्लस यहाँ पर हो जाएगा तीन, और कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है पाँच है तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा पाँच। समझ गए मेरी बात को? यानी साइन के जगह चार उठा लीजिए, कॉस के जगह पाँच उठा लीजिए और वो वैल्यू आप यहाँ पर रख दीजिए। तो ये हो जाएगा बीस जमा दस कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो तीस हो जाएगा यहाँ पे, और ये हो जाएगा बीस और पंद्रह हमारा कितना हो जाएगा तो पैंतीस। पाँच से काटेंगे दोस्त तो पाँच से काटने पर यह हमारा छः बटे सात आ रहा है। एक ही ऑप्शन है, option number B, B for भाभी जी घर पर हैं, इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए मेरी बात को? यहाँ ऐसे ही धीरे धीरे अभी अभी हम लेवल बढ़ाते चलेंगे और एक से एक सारे सारे टाइप आपको कराते चलेंगे। आज के सेशन में यहाँ पर जो है आपका दो नंबर फिक्स होने वाला है, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर तो हमसे कहा गया देखो साइन की वैल्यू बारह बटे तेरह दिया गया है और हमसे यहाँ पर इसका मान पूछा गया कि बताओ इसका मान कितना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए साइन की वैल्यू बारह बटे तेरह है तो हम क्या करेंगे, हमने कहा कि भैया देखो डेटा काफी कैलकुलेटिव है, आपको दिख रहा है ना कितना यहाँ कैलकुलेशन भर भर के है, कोई बात नहीं। साइन की वैल्यू बारह बटे तेरह है तो सबसे पहले कोई एक ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का वैल्यू अगर आपको दे तो उसके आधार पर आप क्या करेंगे, तुरंत ट्रायंगल आप बना लेंगे। समझ गए मेरी बात को? ये आपका नब्बे का कोण है, ये आपका थीटा है। तो साइन की वैल्यू क्या होती है, तो साइन की वैल्यू होती है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, यानी परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है तो बारह है, हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी है तेरह है। और जब यहाँ तेरह है और यहाँ बारह है एक तरीके से, तो यहाँ पर एक ट्रिपलेट बनता है दोस्त, वो होता है पांच बारह तेरह का, ठीक है। या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि सर जब आप तेरह के स्क्वायर में से बारह का स्क्वायर घटा के रूट लगाओगे तो ये बेस हमारा पांच आ जाएगा, क्योंकि हमारा ट्रिपलेट बनता है कितने का, पांच बारह और तेरह का। बाकी हमने आपको बता भी रखा है थर्टीन का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर का रूट कर दीजिए, पांच आना है, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर तो हमें किसकी वैल्यू चाहिए, तो हमें यहाँ पर sine square theta minus cos square theta, ठीक है, डिवाइडेड बाई यहाँ two sine theta cos theta into one upon tan square theta की वैल्यू चाहिए। अब देखो यहाँ पर दो तरीके से आप इस सवाल का आंसर दे सकते हो। एक तो मेरे भाई यहाँ पर हर बार आप वैल्यू पुट कर रहे हो, आप उस आधार पर आंसर दो, और नहीं तो आप यहाँ पर आइडेंटिटी लगा लो, आप उस आधार पर आंसर दो। दोनों ऑप्शंस आपके पास हैं, कोई दिक्कत की बात यहाँ नहीं है, ठीक है। आपके पास है ऑप्शंस, आप उससे कर सकते हो। आपने कहा नहीं सर हम यहाँ सॉल्व करेंगे, तो करो सॉल्व, कोई दिक्कत नहीं। साइन स्क्वायर थीटा, अब साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो साइन थीटा की वैल्यू बारह बटे तेरह है, तो साइन का स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर यहाँ बारह का स्क्वायर यानी बारह बटे तेरह का प्रॉपर तरीके से होल स्क्वायर, माइनस कितना हो जाएगा यहाँ, तो cos square theta, cos square theta कितना हो जाएगा, तो पांच बटे तेरह का मेरे भाई यहाँ पर होल स्क्वायर, ठीक है, डिवाइडेड बाई हो जाएगा दो इंटू साइन थीटा की वैल्यू कितनी है हमारी बताइए, तो बोलेंगे सर बारह बटे तेरह है और कॉस की वैल्यू हमारी कितनी है पांच बटे तेरह है, ठीक है, इंटू यहाँ पर हो जाएगा, देखो आप सीधा का सीधा यहाँ one upon tan square theta, tan की वैल्यू हमारी कितनी है, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी यहाँ बोलेंगे सर बारह बटे पांच, यहाँ कितना हो जाएगा सर बारह बटे पांच का होल स्क्वायर।
सवाल कैलकुलेटिव है ऐसा, और मैंने कहा ना कि दो नंबर का सवाल फिक्स होता है यहाँ पर कि ट्रायंगल के ऊपर आएगा ही आएगा क्वेश्चन। बस ये क्वेश्चन आपसे कैलकुलेट करवाने की कोशिश करता है। ये इस बार के सीएचएसएल के प्री का पूछा गया सवाल है और ऐसे एक सवाल आते ही आते हैं। अब अगर आप यहाँ देखेंगे तो आप यहाँ पर क्या पाएंगे, आपने यहाँ पर कहा कि सर देखो सबसे पहली बात यहाँ समझते हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा तो हम वन अपॉन थर्टीन का होल स्क्वायर कॉमन निकालेंगे। थोड़ा सा स्मार्ट रखा करो अपने आप को। इसके पास भी बट्टे में तेरह का स्क्वायर है, इसके पास भी बट्टे में तेरह का स्क्वायर है, तो हमने कहा वन अपॉन थर्टीन का होल स्क्वायर बाहर निकाल लिया। तो यहाँ अंदर कितना बचा, बारह का स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर कितना हो गया तो वन फोर्टी फोर, और पाँच का स्क्वायर कितना हो गया तो पच्चीस हो गया। ये हमारा ऊपर बचा हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं तो ये नीचे में तो गुना रहेगा ही यहाँ पर, ठीक है। तो बारह इंटू पाँच साठ, साठ का दो गुना कितना हो जाएगा तो एक सौ बीस हो जाएगा। और इसका भी यहाँ पर हम बात करें तो एक बटे तेरह, एक बटे तेरह, यानी यहाँ पर भी एक बटे तेरह का होल स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया है, ठीक है। अब नीचे यहाँ बात करते हैं तो ये देखो बारह का स्क्वायर है यानी बारह इंटू बारह रहेगा, और ये पाँच हमारा ऊपर चला जाएगा तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस ऊपर चला जाएगा। ये पूरी की पूरी संख्या इस पूरी की पूरी संख्या को खत्म कर देगी, ठीक है। एक सौ चौवालीस में से आपका पच्चीस चला गया तो कितना बचेगा, तो बोलोगे सर एक सौ सोलह, सॉरी एक मिनट, ठीक है, एक सौ उन्नीस बचेगा। कितना बचेगा मेरे भाई यहाँ पर, तो इनको घटाने पे एक सौ उन्नीस बचने वाला है। एक सौ उन्नीस इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा पच्चीस। अब क्या ये पच्चीस आपका कटेगा, तो बोलोगे सर पाँच से ये पाँच बार में कटेगा और पाँच से हमारा ये चौबीस बार में कटेगा। तो एक सौ उन्नीस इंटू यहाँ पर हो जाएगा, देखो यहाँ पे ये वैल्यू कितनी आई एक सौ उन्नीस इंटू यहाँ पाँच से करेंगे तो एक सौ उन्नीस का कितना गुना पाँच गुना पाँच सौ पंचानवे आएगा, फाइव नाइन्टी फाइव आ जाएगा। फाइव नाइन्टी फाइव के साथ एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी है, तो आप उसको टिक कर लोगे। नीचे वाले को यहाँ मल्टीप्लाई करने की जरूरत भी नहीं है। बाकी नीचे मल्टीप्लाई करना चाहते हो तो बारह इंटू बारह इंटू बारह सत्रह सौ अट्ठाईस, और सत्रह सौ अट्ठाईस का दोगुना मेरे भाई कितना हो जाएगा तो चौंतीस सौ छप्पन हो जाएगा। आप यहाँ कर सकते हो सॉल्व, कोई टेंशन नहीं है। तो असल में क्या है कि थोड़ा सा कैलकुलेशन आपसे करवाया गया है बेसिक से सवाल पे, तो ये आपको ध्यान रखना था। और यहाँ तेरह का स्क्वायर आप सीधा कॉमन लेकर काट देते तो कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं आती, ठीक है। आ जाइए एक और क्वेश्चन ऐसे ही हम देखते हैं। यहाँ पे सेम तरीके से कहा गया कि in triangle ABC right angle at B, यानी हमें यहाँ क्या बनाना है तो एक हमें त्रिभुज बनाना है, ठीक है, जहां पर राइट एंगल कहां पर है तो बी पर है। ये बोला गया in triangle ABC right angle at B, cot की वैल्यू हमारी एक बटे दो दे रखी है। अब आपको भी पता है मेरे भाई यहाँ पर कि कॉट थीटा का मान कितना होता है, तो मेरे भाई कॉट जो है वो टेन का उल्टा है, यानी परपेंडिकुलर अपॉन बेस का उल्टा है, यानी इसकी वैल्यू कितनी होगी तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर, बेस की वैल्यू हमारी कितनी है तो वन है और परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है दो है।
तो यहाँ सबसे पहले हाइपोटेनस निकालिए, हाइपोटेनस का मान कितना होगा। तो हाइपोटेनस का मान कितना होगा तो बोलेंगे सर दो का स्क्वायर प्लस यहाँ पर वन का स्क्वायर और फिर बाद में कर देंगे रूट, क्योंकि हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो चार और एक कितना हो जाएगा पांच, यानी हम बोलेंगे सर ये रूट फाइव हमारा हो जाएगा। हाइपोटेनस दोस्त हमारा कितना हो गया रूट फाइव। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, तो क्वेश्चन में हमसे ये पूरा का पूरा मान पूछा गया। अब आपको क्या लग रहा है सारे के सारे वैल्यू सेम है? नहीं है मेरे भाई, सब में बहुत फर्क आता है। आप छोटी छोटी चीज़ों को नहीं समझ पाते हैं कि छोटी छोटी चीज़ें क्या हैं, क्या डिफरेंस नहीं है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर हमने एक ट्रायंगल बनाया कल के दिन, और इस ट्रायंगल में हमने कई सारी बातें लिखी। इस वाले को हमने एंगल ए का नाम दिया, इसको हमने एंगल बी का नाम दिया, इसको हमने एंगल सी का नाम दिया। ठीक है, ये वैल्यू हमारी पाँच है, ये वैल्यू हमारी बारह है और ये वैल्यू हमारी तेरह है। हम आपसे दो चीज़ पूछना चाहते हैं। सबसे पहला वैल्यू बच्चे हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि आप हमको साइन सी का मान बताओ, और फिर हमने आपसे पूछा साइन ए का मान बताओ। देखो दोनों में बहुत फर्क होता है, जमीन आसमान का फर्क होता है। इस साइन के साथ क्या लगा है ना, ये मैटर करता है कि आपको किसकी वैल्यू बतानी है, और यहाँ पर इस साइन के साथ क्या लगा है आपको ये मैटर करता है कि किसकी वैल्यू बतानी है। जैसे मानो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर साइन के साथ सी लगा है, यानी हम इस एंगल सी के बारे में बात कर रहे हैं। तो जब हम एंगल सी के बारे में बात करेंगे तो एंगल सी के लिए हमारा बेस 12 होगा, एंगल सी के लिए हमारा परपेंडिकुलर 5 होगा और एंगल सी के लिए हमारा यहाँ पर हाइपोटेनस 13 होगा। तो जैसा कि हमें पता है कि साइन की वैल्यू क्या होती है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होती है। तो मेरे भाई यहाँ पर साइन की अगर हम बात करें यानी एंगल सी की बात करें तो एंगल सी का परपेंडिकुलर कितना है तो 5 है, और यहाँ पर एंगल सी का हाइपोटेनस कितना है तो दोस्त यहाँ 13 है। ये छोटी सी बात हमें ध्यान रखनी है। लेकिन वहीं पर जैसे हम साइन ऑफ एंगल ए की बात करते हैं, फिर हम यहाँ पहुंच जाते हैं, फिर हम इस एंगल की बात करते हैं, और जब हम इस एंगल की बात करेंगे तो कभी भी कोई भी अगर परपेंडिकुलर का पता लगाना है तो उस एंगल के सामने जो होता है वो परपेंडिकुलर होता है, और वो एंगल जहां पर रहता है वो उसका बेस कहलाता है। यानी यहाँ पर अगर साइन की वैल्यू पता करनी है जिसका मान परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है, तो इस एंगल का परपेंडिकुलर हमेशा इसके सामने वाला होगा यानी 12 होगा, और हाइपोटेनस तो आपको पता ही है कि यहाँ पर 13 होगा। तो एक ही ट्रायंगल के अंदर देखिए इस वाले की वैल्यू पाँच बटे तेरह आया और इस वाले का वैल्यू बारह बटे तेरह आया। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि हमने दो अलग अलग एंगल के बारे में यहाँ पर चर्चा की है। और बच्चों में कभी कभी ऐसी दिक्कत आती है वो दोनों को सेम समझ लेते हैं, ऐसा नहीं है। आप यहाँ पर देखो जिस वर्टेक्स के बारे में आप यहाँ बात करोगे ना, उस वर्टेक्स के हिसाब से आपको वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अगर वर्टेक्स सी के बारे में बात हो रही है तो उसका अलग वैल्यू आएगा, वर्टेक्स ए के बारे में बात हो रही है तो उसका अलग वैल्यू आएगा। और यही सवाल है जो यहाँ पर इस क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, जो आपका CGL का ये क्वेश्चन पूछा गया, इस सवाल में यही कैच है। कहीं कहीं पर आपको दिखेगा एंगल ए और कहीं कहीं पर आपको दिखेगा एंगल सी, यानी दोनों के दोनों अलग वैल्यूज हैं। तो कोई भी सवाल जब आप सॉल्व करते हैं ना, तो उसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको ट्रायंगल का तीनों पार्ट पता होना चाहिए। जैसे दिए गए सवाल से हमने अपने हिसाब का डेटा निकाला, बेस वन है, ये दो है और ये हमारा रूट पाँच है। अब हम यहाँ एक एक करके सारे वैल्यू को समझेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ साइन ए का मान देखना है, यानी हमारे लिए एंगल ए की बात की जा रही है, इस वाले एंगल की बात की जा रही है। और जैसा कि पता है कि साइन की वैल्यू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होती है, तो इसके सामने जो होगा वही हमारा परपेंडिकुलर है, ठीक है। किसी भी थीटा के सामने जो होगा परपेंडिकुलर है, और हाइपोटेनस हमारा कितना है तो रूट फाइव है, तो हमने यहाँ रूट फाइव लिख दिया। उसके बाद बात करते हैं कॉस ऑफ एंगल सी का। किसका मेरे भाई यहाँ पर, तो इस एंगल सी के कॉस थीटा का। तो अगर इसके कॉस की बात करें तो कॉस की वैल्यू क्या होती है भाई, बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो इसका बेस कितना है, वन है, और हाइपोटेनस कितना है तो रूट फाइव है, यानी यहाँ बोल रहे हैं वन अपॉन रूट फाइव हो जाएगा, ठीक है। इसको जोड़ा गया है किसके साथ, तो एंगल ए के कॉस के साथ, यानी ये जो एंगल ए है ना इसके कॉस के साथ, तो इसका भी कॉस क्या हो जाएगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस। और मेरे भाई इस एंगल का बेस हमारा ये दो होगा, तो बोलेंगे सर दो, और हाइपोटेनस हमारा कितना हो जाएगा रूट फाइव, तो यहाँ टू अपॉन रूट फाइव हम लिखेंगे। जिस एंगल की बात करोगे उस एंगल का बेस अलग होगा, ठीक है। हमेशा उसके सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, सबसे लंबे वाला हाइपोटेनस होता है, जो बच जाता है वो उसका बेस होता है। डिवाइड करेंगे यहाँ पे। फिर कहा गया कॉस ऑफ एंगल सी, इस एंगल का कॉस, तो इस एंगल का कॉस यानी वन अपॉन रूट फाइव, ये हमारा सीधा आ चुका है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ बात करते हैं साइन ऑफ एंगल सी, इस एंगल सी का साइन, इस एंगल सी का साइन, तो साइन का मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, यानी बोलेंगे सर दो बटे रूट पांच, ठीक है। माइनस यहाँ पर कितना है तो साइन ऑफ एंगल ए, यानी इस एंगल ए का साइन, इस एंगल से का साइन मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, यानी एक बटे रूट पाँच। सवाल में कोई दम नहीं है, एक बटे रूट पाँच से एक बटे रूट पाँच खत्म हो जाएगा, एक बटे रूट पाँच दो बटे रूट पाँच, यानी कितना हो जाएगा टोटल ऊपर तीन बटे रूट पाँच हो जाएगा, और नीचे हमारा कितना हो जाएगा दो बटे रूट पाँच में से एक बटे रूट पाँच गया, एक बटे रूट पाँच हो जाएगा। हमारा देखो यहाँ डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर को काट देगा, आंसर हमारा तीन बटे एक आएगा, यानी ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी सी फॉर चांद के पार चलो। बहुत शानदार, ठीक है। तो पेपर में मेरे भाई ऐसे सवाल आते हैं, इस बात का ध्यान रखें, छोटी छोटी चीजें हैं, ये सारा का सारा जो है आपका एक तरीके से कैलकुलेशन को इम्प्रूव करते रहेगा। और ऐसे सवाल आप कंफर्म पक्के तरीके से तब सीखते हैं जब बकायदा आप खुद ऐसे सवालों पर कैलकुलेशन करते हैं। बहुत बच्चे यहाँ पर ये सोचते हैं अरे हमें तो सब कुछ आता है, क्या ज़रूरत है, ठीक है, देख लेंगे पेपर में बना लेंगे। तो देख लेंगे और पेपर बना लेने में यही फ़र्क होता है कि एक तो सवाल देखकर मुझे लगता है आता है, और एक वाकई में मैं उस सवाल को बैठूँ और मैं उसको बनाना शुरू करूँ, वो बड़ा डिफरेंस हो जाता है। जब आपकी कलम खुद चलती है ना तो आपका रफ्तार खुद बढ़ता है, क्योंकि बहुत बार बच्चों का क्वेश्चन होता है यहाँ पे कि सर स्पीड कैसे बढ़ाएं। मेरे भाई मैथ्स में अगर स्पीड बढ़ाना है तो बहुत सिंपल सा फंडामेंटल है कि आप अपने स्पीड पर बढ़ाना, अगर स्पीड बढ़ाने की बात करें यानी आप और ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, ठीक है। आप पीछे का ये आप देखिए तो एक तरीके से आपका ये पूरा का पूरा चार्ट है।
यकीन मानिए एनसीईआरटी की किताब से लेके आए हैं, फिर भी बहुत बच्चों को याद नहीं होता। जनरल कंपटीशन की तैयारी करने तो चले हैं, लेकिन जो बचपन में चीज़ें पढ़ी थी ना एनसीईआरटी में, ठीक है, साइन थीटा कितना होता है, कॉस थीटा कितना होता है, अभी एक बच्चा बोल रहा था सर साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू कैसे लिख दी, ठीक है। तो भाई यहाँ पर ये पूरा टेबल है, इधर आप देखोगे तो सारा थीटा है, जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, और ये sine, cos, tan, cosec, sec, यानी एक सवाल आपके इन वैल्यू के ऊपर भी पूछे जाते हैं आपके पेपर में, ठीक है। जहां पर साइन तीस हो गया, कॉस हो गया, साठ हो गया, जहां सिर्फ आपको अगर ये टेबल याद है तो दो नंबर आपका एसएससी की प्री में और दो नंबर आपका मेंस में फिक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर समझिए इस बात को, जैसे साइन का जीरो डिग्री जीरो, साइन का तीस डिग्री एक बटे दो, साइन का पैंतालीस डिग्री रूट रूट दो बटे दो भी कह सकते हो, या फिर आप यहाँ एक बटे रूट दो भी कह सकते हो, ठीक है। और इस तरीके से ये सारे के सारे वैल्यू जाते हैं। कॉस में इसी तरीके से सारे वैल्यू जाते हैं, टेन में इसी तरीके से सारे वैल्यू यहाँ पर लिखे गए हैं। अब हम आपको यहाँ पर यहीं से एक छोटा सा क्वेश्चन पूछते हैं, और हम आपको यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पर रॉन्ग नहीं है मेरे भाई, रूट टू अपॉन टू को वन अपॉन रूट टू भी लिखा जा सकता है। देखो ये इसको कितनी बार में काटेगा, रूट टू बार में काटेगा, यानी वन अपॉन रूट टू भी लिखा जा सकता है। अब हमने आपको यहाँ पर क्या क्वेश्चन दिया वो समझिए। हमारा क्वेश्चन आपसे एक छोटा सा है, आपने टेबल देखा ना, आप बस मुझे यहाँ पर ये बताओ कि साइन का मेरे भाई दस डिग्री बड़ा होगा, ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा, बड़ा होगा कौन, और यहाँ पर जो है साइन का यहाँ पर साठ डिग्री ये बड़ा होगा, कौन सा वैल्यू बड़ा होगा, पहला सवाल हमारा आपसे। दूसरा सवाल दोस्त हमारा यहाँ पर आपसे होगा कि कॉस का मेरे भाई दस डिग्री बड़ा होगा या फिर यहाँ पर कॉस का हमारा साठ डिग्री बड़ा होगा। और तीसरा सवाल मेरे भाई यहाँ पर ये रहेगा कि साइन का दस डिग्री बड़ा होगा या फिर आपका कॉस का दस डिग्री बड़ा होगा, ये क्वेश्चन हमसे आपसे पूछा है, ठीक है। बस आपको ये बताना है कौन सा वैल्यू ज्यादा बड़ा है, ठीक है, कौन सा वैल्यू ज्यादा बड़ा है बताओ यहाँ पे। अब यहाँ पर आपको अक्सर टेबल तो पता है, लेकिन कुछ छोटी छोटी चीजें शायद आप नहीं जानते, वो आपको सीखने की यहाँ पर आवश्यकता है, और वो मेरे भाई क्या है वो भी हम बताएंगे। यहाँ पर कुछ और भी क्वेश्चन है जो हम आपको देंगे। यहाँ जैसे डिग्री दिया तो हम आपको रेडियन भी देंगे ताकि आप समझो। यहाँ पे जब आप इस टेबल को देखो ना तो प्रॉपर तरीके से देखा करो कि इसके अंदर गेम क्या चल रहा है। इसके अंदर गेम यहाँ पर ये चल रहा है कि अगर हम साइन थीटा की बात करें तो जैसे जैसे हमारा थीटा का मान बढ़ रहा है ना, वैसे वैसे हमारी वैल्यू भी बढ़ रही है। पहले ये वैल्यू जीरो थी, फिर बाद में वन बाई टू हो गई, फिर बाद में वन बाई रूट टू हो गई, फिर रूट थ्री बाई टू हो गई, फिर वन हो गई, यानी हमारी वैल्यू जीरो से बढ़कर कहाँ तक पहुंच गई, वन तक पहुंच गई। तो साइन के केस में ऐसा होता है दोस्त, पर्टिकुलर साइन के केस में कि थीटा जैसे जैसे बढ़ता चला जाता है वैसे वैसे उसका मान बढ़ता चला जाता है। यानी आप यहाँ पर ये कह सकते हैं, ठीक है, कि थीटा के प्रोपोर्शनल कौन है मेरे भाई, तो यहाँ पर थीटा के प्रोपोर्शनल हमारा वैल्यू है, यानी साइन में जितना बड़ा थीटा उतनी बड़ी वैल्यू, तो साइन सिक्सटी हमारा बड़ा होगा ना कि हमारा साइन टेन। इस बात को समझ गए आप लोग। यहाँ पर पहले वाले का आंसर क्या होगा, तो साइन सिक्सटी जो होगा वो हमारा बड़ा वैल्यू है।
उसके बाद यहाँ पर दूसरा पॉइंट बात करते हैं, कॉस में हम बात करते हैं कॉस की कहानी कैसी चलती है। तो अगर आप कॉस में देखोगे तो यहाँ थीटा इंक्रीज हो रहा है, लेकिन अगर हम उसके वैल्यू की बात करें तो पहले वैल्यू वन थी, फिर रूट थ्री बाई टू हो गई, फिर इतना हो गया, फिर इतना हो गया, फिर जीरो, यानी यहाँ वैल्यू हमारी क्या हो रही है तो डिक्रीज हो रही है। यानी कॉस के केस में ऐसा हो गया कि हमारे थीटा के बढ़ने की वजह से हमारे वैल्यू का क्या हो रहा है, पतन हो रहा है। हमारे थीटा के बढ़ने की वजह से हमारा वैल्यू का क्या हो रहा है, पतन हो रहा है। तो हमने यहाँ पर कहा कि कॉस में जितना छोटा थीटा रहेगा ना उतना बड़ा मान होगा। यानी अगर आप देखेंगे तो जैसे कॉस का जीरो डिग्री बड़ा है, लेकिन वहीं कॉस का 90 डिग्री छोटा <coughs> छोटा है। समझ गए यहाँ पे। तो कॉस में दोस्तों कहानी क्या होती है, तो कॉस में यहाँ पर कहानी ऐसी होती है कि थीटा को आप बढ़ाते जाएंगे तो उसका अपना खुद का मान क्या हो जाएगा, कम होते चला जाएगा, ठीक है। फिर आ जाता है हमारा टेन का केस। तो टेन में भी हमारे थीटा के बढ़ने से वैल्यू हमारी बढ़ रही होती है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि साइन में और कॉस में यहाँ पर इन दोनों में कौन बड़ा है। तो अगर आप यहाँ इस टेबल को देखोगे ना, तो जैसे मानो जब हम जीरो डिग्री की बात करते हैं तो जीरो डिग्री पे देखो तो साइन छोटा है, लेकिन यहाँ पर कॉस जो है ये बड़ा है, ठीक है। फिर आप एक हॉल्ट पर आ जाओ 45 पर, तो 45 पर ये दोनों बराबर हो जाते हैं। और फिर आप चले जाओ 90 पे, तो 90 में चले जाओ तो यहाँ साइन जो होता है बड़ा हो जाता है, यानी इसके अंदर ब्रेक है। और मेरे भाई ब्रेक यहाँ पर क्या है, तो ब्रेक यहाँ पर ये है कि अगर हम इस पूरे लाइन की बात करें जहाँ पर एक ज़ीरो आ गया, एक यहाँ 45 आ गया और एक यहाँ पर 90 आ गया, तो जीरो से लेकर 45 तक जो दबदबा बना रहता है वो कॉस का बना रहता है और कॉस जो है वो साइन से बड़ा होता है। और 45 से देखो, और 45 पे क्या होता है, कॉस और साइन बराबर हो जाते हैं, और 45 से लेकर 90 तक मेरे भैया साइन का जो दबदबा है वो बना रहता है। तो बड़ा फर्क होता है छोटी-छोटी चीज़ों को देखने में। आपको यहाँ वैल्यू पता होनी चाहिए कि हाँ यहाँ पर कहानी क्या चल रही है। तो 0 से 45 में कॉस बड़ा होगा, 45 पर दोनों बराबर होंगे, और 45 से 90 में हमारा साइन बड़ा होगा। तो अगर हम बात करते हैं साइन 10 और कॉस 10 की, तो ये हमारा 45 से छोटा है और 45 से छोटे में यहाँ पर कॉस का दबदबा होता है। लेकिन वहीं पर अगर हम एक और क्वेश्चन दे दें और हम यहाँ बोल दें कि बताओ साइन का 60 बड़ा है कि मेरे भाई यहाँ कॉस का 60 बड़ा है, आप तुरंत बोलोगे सर देखो ये जो थीटा है 45 से बड़े होने की बात होती है और 45 से बड़ा होने की बात होती है तो जैसे थीटा 45 से बढ़ जाता है साइन अपना दबदबा बना लेता है, यानी साइन हमारा बड़ा हो जाता है। तो हमने कहा ना बहुत ऐसी बातें हैं जो आपने अभी तक शायद सोची नहीं होंगी, आपने अभी कभी इस तरीके से भी नहीं सोचा हो कि ऐसे भी क्वेश्चंस हमारे पेपर में आ सकते हैं या ये भी चीज़ें नोटिस करने वाली है। आपको लगा कि नहीं इस टेबल को देख के सिर्फ रटना है, ऐसा नहीं है, बहुत ऐसी बातें हैं। अगर हमने अभी आपको सिर्फ सवाल अभी थीटा पर दिया है, अभी तो हमने रेडियन में बदला भी नहीं, अभी हमने आपसे ये क्वेश्चन नहीं पूछा कि साइन का 10 रेडियन और साइन के 10 थीटा में बड़ा कौन है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से भी आप सवाल को कर सकते हो, समझो यहाँ पे कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। अभी बाकी का हमने कोई कंपैरिजन आपसे नहीं करवाया है, ठीक।
चलिए, तो सबसे पहला होमवर्क हम आपको दे दे रहे हैं। सबसे पहला होमवर्क आपको यहाँ पर यह मिल रहा है कि वहीं राइट एंगल ट्रायंगल में टेन ए का मान हमने आपको दे दिया और आप मुझे sine A cos C cos A sine C बताओगे। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके सी एच एस एल का पूछा गया था, वापस वही काम करना है, राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है और राइट एंगल ट्रायंगल बनाकर इन सब की वैल्यू निकाल के इसका आंसर देना है। आ जाइए अब यहाँ पर थोड़ा सा हम कुछ इस प्रकार के सवाल देखते हैं पेपर में जो पूछे जाते हैं। ठीक है, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर पीछे वाले का आंसर माइनस थ्री होगा, पीछे वाले किसका आंसर माइनस थ्री होगा भाई बताना एक बार। माइनस थ्री मेरे भाई कैसे आ जाएगा बताइएगा जरा एक बार। पीछे वाले का आंसर आप लोग बता रहे हैं, इसका आंसर माइनस थ्री कैसे आ जाएगा? साइन की वैल्यू यहां पर देखो, साइन ऑफ सी सही है, कोई माइनस थ्री नहीं आएगा, ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है, आ जाइए इस वाले सवाल को बताइए। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे इस क्वेश्चन में, तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा गया है, कॉस 53 डिग्री का मान आपको दिया गया है। ठीक है, और उसके बाद हमसे बोला गया है सेक 53 और हमारा कॉट 37। अब जनरली बच्चे क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, यार ये एक तरीके से मतलब ये कॉस हो गया, सेक हो गया, कॉट हो गया, ठीक है, यहाँ पर ये जो यहाँ पर जो है ये 53 कहाँ से आ गया, 37 कहाँ से आ गया, कंफ्यूज मत हुआ करो ज़्यादा। सारे राइट एंगल ट्रायंगल के खेल हैं और सारा खेल वहीं से होता है। अगर आप देखोगे ये राइट एंगल ट्रायंगल मेरे भाई, तो आप यहाँ पर देखो ये 90 का कोण हो गया, ये 53 एंगल की बात होती है। मान लो ये वाला कोण आपका 53 है, तो आपको जाहिर सी बात पता है कि अगर ये कोण 90 है तो इन दोनों का जोड़ हमारा 90 होगा, होगा कि नहीं होगा? तो ये हमारा अगर 53 है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 37 हो जाएगा। बस एग्जामिनर क्या करता है, कभी बी कभी सी कभी ए कभी बी ऐसे करके देता है, और नहीं तो किसी एक की वैल्यू देके फिर दूसरा यानी उसका कॉम्प्लीमेंट्री वाला पूछता है। कंफ्यूज कहीं भी नहीं होना है। हमें कॉस 53 का मान दिया गया, कॉस का मतलब हमारा बेस अपॉन हाइपोटेनस होता है, यानी हमारा बेस कितना है तो एक्स है और हमारा हाइपोटेनस कितना है तो वाई है। अगर हमारा बेस एक्स है और हमारा हाइपोटेनस वाई है तो आप मुझे यहाँ पर बताओ परपेंडिकुलर हम कैसे निकालेंगे। तो हम यहाँ पर ये बात बोलेंगे कि हम यहाँ पर हाइपोटेनस के स्क्वायर में से मेरे भाई बेस के स्क्वायर को कम कर देंगे और क्या कर देंगे, रूट लगा देंगे, ये हमारा परपेंडिकुलर हो चुका। ठीक है, हाइपोटेनस भी पता है, बेस भी पता है, तो परपेंडिकुलर यहाँ तुरंत निकल के आ गया है। ठीक, अब हमें यहाँ पर बोला गया है सेक 53 की वैल्यू बताइए, सेक 53 की वैल्यू कितनी होगी, तो यानी इस 53 के बारे में बात है। ठीक, और जो सेक थीटा होता है वो किसका उल्टा होता है, तो सेक हमारा उल्टा होता है कॉस का।
यानी हमें बेस अपॉन हाइपोटेनस ना बता के हाइपोटेनस अपॉन बेस बताना है, यानी इस वाले की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो y बटे एक्स आ जाएगी। प्लस मेरे भाई यहाँ पर cot 37 degree, cot 37 degree, यानी इस 37 डिग्री के बारे में बात है और इस 37 डिग्री का क्या बताना है, कॉट। जैसा कि आपको पता है कि कॉट की वैल्यू मेरे भाई क्या होती है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर होता है, तो इस 37 का बेस कितना है, ये देखो ये बेस होता है और इसके सामने जो है वो परपेंडिकुलर होता है। तो बेस की वैल्यू की अगर हम चर्चा करें यहाँ पर तो हम बोलेंगे sir y square minus x square, और परपेंडिकुलर की चर्चा करें यहाँ पर तो बट्टे में कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन आपको दिख रहा है, तो y plus root under y square minus x square, तो y plus root under y square minus x square divided by x, यानी option number D, D for <clears throat> Dilwale Dulhania Le Jayenge is the correct answer. बहुत अच्छे, डी फॉर दरोगा, समझ गए, बनना है दरोगा। चलिए वीडियो को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए, तो इसी के आधार पर एक और सवाल है जो हमने आपको होमवर्क दिया, होमवर्क नंबर टू, क्योंकि देखो एक क्वेश्चन हम बता दिया, अब एक क्वेश्चन आप ट्राई कर लेना। और आपको बेशक ऐसे सवाल कभी भी लगे ना, कितने भी लगे कि नहीं आपको आता है ये तो बन जाएगा, तो आता है और बन जाएगा के चक्कर में मत रहना, खुद कलम उठाना, खुद सवाल बनाना ताकि फायदा हो। आप इस सवाल में देखो वापस से सेक थर्टी वन डिग्री दिया गया, हमेशा उसका कॉम्प्लीमेंट्री ही दिया जाता है। थर्टी वन दिया गया है तो यहाँ फिफ्टी नाइन बोलेगा, यानी कुछ ऐसे थीटा दिए गए होंगे जिनको जोड़ने पे यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, कॉम्प्लीमेंट्री वाला केस बना सकते हो। तो ये थर्टी वन दिया गया है, उसी तरीके से ये सारे वैल्यू आपसे पूछे गए हैं, सारे वैल्यू दे सकते हो आंसर। अगर आप इसको शॉर्ट में करना चाहो तो सभी को एक थीटा में बदल के भी कर सकते हो। थर्टी वन अगर आपको दिया गया है तो आप सबको थर्टी वन में लपेट के आंसर बना लो, कोई परेशानी की बात नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका होमवर्क हो जाएगा। अब आ जाइए, जैसा कि हमने आपको वो टेबल दिखाया था जहां पर आपको जीरो डिग्री का मान था, तीस का मान था, साठ का मान था, नब्बे का मान था, हर किसी की वैल्यू दी गई थी। उसी तरीके से मेरे भाई यहाँ पर भी कुछ वैल्यू के ऊपर आधारित प्रश्न है आपके। सवाल में क्या कहा गया है, ए का मान आपका साठ डिग्री है और हमसे कहा गया है यहाँ पर इसकी वैल्यू बताइए कि इसकी वैल्यू हमारी कितनी होने वाली है। हमने कहा ठीक है, आपकी जब ए की वैल्यू साठ होती है तो किसका किसका क्या मान होता है, एक बार आप टेबल में देख लो अच्छे से। जब आपका यहाँ पर साठ डिग्री होता है ना, साठ डिग्री, तो साइन की वैल्यू रूट थ्री बाई टू होती है, कॉस की वैल्यू वन बाई टू होती है, टेन की वैल्यू यहाँ रूट थ्री होती है, सेक की वैल्यू हमारी इसी तरीके से सारे के सारे वैल्यू दिए गए होते हैं। तो साठ डिग्री पर सबका मान दिया गया होता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें प्रॉपर तरीके से तो देखो ये क्वेश्चन जो है हमारा, हमसे क्या बोला गया, हमसे कहा गया ए का मान साठ है तो आठ इंटू कॉस सिक्सटी, तो कॉस सिक्सटी की वैल्यू मेरे भाई कितनी हो जाती है, तो वन बाई टू हो जाती है, प्लस यहाँ पर सात इंटू सेक सिक्सटी यानी कॉस का ही उल्टा, यानी वन बाई टू का उल्टा कितना हो जाएगा, दो बटे वन हो जाएगा।
माइनस टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री और रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो रूट थ्री का स्क्वायर हमारा तीन हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टेन इंटू यहाँ पर साठ का आधा तीस और साइन तीस का मान कितना होता है, साइन तीस का मान हमारा एक बटे दो होता है। दो से हमने काटा कितनी बार में गया, चार बार में, तो हम यहाँ बोलेंगे सर चार जमा चौदह माइनस तीन और यहाँ से हम कितनी बार में काटे, पाँच बार में, बट्टे में पाँच आ गया। चौदह चार अठारह में से तीन गया पंद्रह, पंद्रह बटे पाँच हमारा कितना आंसर आ जाएगा, तीन आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, option number A, assistant audit officer is the correct answer हो जाएगा। ठीक है, बहुत शानदार, सभी के आंसर सही आ रहे हैं। वैल्यू का याद होना बहुत जरूरी है, यकीन मानिए आज के टाइम पर नहीं पढ़ना भाई उतना टफ, यहाँ पे उतनी हाई फाई चीजें हमें कलेक्ट नहीं करनी है। तीन सवाल आते हैं, एक आपका ट्रायंगल के ऊपर आता है, एक आपका वैल्यू के ऊपर आता है, एक आपका आइडेंटिटी के ऊपर आता है। मैं शुरू से ये बात कह रहा हूँ, और अगर आपके पेपर में ऐसा ना आए ना तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा, मैं आपसे ये बोल देता हूँ। बस उसी में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होती हैं चीज़ें यहाँ पर लेकर, ठीक है, ये बात ध्यान रखो। बस इतना प्रैक्टिस करके जाओ, ज़्यादा हाई फाई के चक्कर में मत रहा करो। सामने आपके हर साल का पेपर का क्वेश्चन करवा रहे हैं, 2021 वाला सीजीएल करवा रहे हैं, 2022 में जो सीजीएल हुआ उसके क्वेश्चन करवाए, लेटेस्ट में जो सीएचएसएल हुआ उसके क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री के करवाए, पूरा प्रीवियस ईयर देखा, एक भी क्वेश्चन आउटर नहीं मिला है, एक भी क्वेश्चन की कुछ अलग अलग पूछा गया हो ऐसा है नहीं, ठीक है। अब जैसे यहां पर देखो तो बोला गया फोर इंटू साइन स्क्वायर इतना थीटा बराबर हो जाएगा हमारे तीन के, और ये जो थीटा हमें दिया गया है ना, ये थीटा हमारा जीरो से नब्बे के बीच में है। तो हमसे कहा गया कि बताइए इस पूरे के वैल्यू कितना होगा, जल्दी से पूरे का मान हमारा कितना होने वाला है। हमने कहा ठीक है हम बताएंगे, आप कंफ्यूज मत हो मेरे भाई, यहाँ पर ये टू एक्स माइनस टेन ये आपका कुछ नहीं बिगाड़ेगा, इसको लेके कंफ्यूज नहीं होना है। पता चले आप यहाँ एक्स का मान निकालने में लगे पड़े हैं, जरूरत ही नहीं है मेरे भाई यहाँ, आप समझो इस बात को। अभी मैं आसान से इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। देखो ये क्वेश्चन जब आपने लिखा तो आपने कहा सर फोर, ठीक है, क्या हो जाएगा फोर। अब अगर आप देखोगे ना ये जो टू एक्स माइनस टेन है यहाँ पर इसी का आधा किया गया है, टू एक्स का आधा एक्स है और दस का आधा पाँच है। साथ में अगर आप देखोगे ना तो वापस फिर इस संख्या का क्या कर दिया गया है, यहाँ पर तीन गुना कर दिया गया है, एक्स का तीन गुना और यहाँ पर पाँच का तीन गुना। तो हमने पता है क्या सोचा, हमारे दिमाग में एक बात आई, हमने कहा कि अगर हमारा x minus पाँच अगर थीटा होता तो ये वाली वैल्यू कितना हो जाती, ये वाली वैल्यू टू थीटा हो जाती, और ये वाली वैल्यू कितनी हो जाती, तो ये वाली वैल्यू थ्री थीटा हो जाती। ये हमने अपने मन में सोच लिया। हमने कहा भैया देखो ये कितना होगा थीटा, ये हो जाएगा टू थीटा और ये हो जाएगा हमारा कितना थ्री थीटा। अब हम सवाल को ऐसा लिख सकते हैं, फोर इंटू साइन स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर इंटू मेरे भाई साइन स्क्वायर यहाँ कितना हो जाएगा टू थीटा। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि अभी आप एक पल के लिए जो ब्रैकेट दिया गया है ना, आप इस पूरे को अल्फा मान लो, आप ऐसे कर लो कि आप इसको अल्फा मान लो।
अभी हम बताएंगे। तो देखो four into sine square alpha की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आप बोलोगे सर साइन स्क्वायर अल्फा की वैल्यू हमारी हो गई कितनी, तो sine square alpha <coughs> two theta भी माना था तो भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं यार, ये टू थीटा ही मानो एक पल के लिए, रुक जाओ आप लोग, आप लोग सही माना था, यहाँ पर हमने थीटा माना था, इसको हमने टू थीटा बना दिया था और इसको हमने थ्री थीटा बना दिया था, हम ऐसे कर लेते हैं। तो हमने कहा four into sine square two theta की वैल्यू हमारी कितनी है, तो टू थीटा की वैल्यू हमारी तीन है। जैसा हमने यहाँ पर कहा कि साइन स्क्वायर टू थीटा की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, तो यहाँ फोर डिवाइड में चला जाएगा यानी थ्री बाई फोर हो जाएगा। हम क्या करेंगे, दोनों साइड रूट, इधर भी रूट और इधर भी रूट। तो अगर हम इधर रूट करेंगे तो क्या हो जाएगा, इधर रूट करेंगे तो हम बोलेंगे साइन टू थीटा हो जाएगा, और इधर रूट करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू। अब आप मुझे खुद बताओ ये जो रूट थ्री बाई टू है ये कितने की वैल्यू है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर क्या करना होता है, यहाँ पर आपको छोटा सा एक काम करना होता है। आप इसके लेफ्ट में देखो ये साइन है ना, समझ में आ गया मेरी बात को, इसके लेफ्ट में ये वैल्यू साइन में दी गई है, तो यानी ये भी पक्का यहाँ पर किसका वैल्यू है, साइन का ही है। कभी भी ऐसा मत करना, जैसे मानो अगर यहाँ पर साइन थीटा की वैल्यू यहाँ पर दी गई है आपको एक बटे दो, तो आप ये अगर वैल्यू साइन में है तो इसका भी साइन ही बताना कि कौन से वाले साइन का वैल्यू वन बाई टू होता है। फिर आपके मन में विचार आएगा अच्छा साइन थर्टी का वैल्यू आपका कितना हो जाता है, तो साइन थर्टी का वैल्यू यहाँ वन बाई टू होता है। तो आपका साइन जो है वो साइन के बराबर थीटा का मान कितना हो जाता है, थर्टी हो जाता है। हम इस तरीके से बैकग्राउंड में कंपैरिजन करते हैं। तो सेम काम यहाँ रूट थ्री बाई टू है, और ये रूट थ्री बाई टू कितने की वैल्यू है मेरे भाई, तो साइन सिक्सटी की वैल्यू है। तो यानी हमारा साइन से साइन बराबर हो गया, और यहाँ पर टू थीटा हमारा किसके बराबर हो जाता है, साठ के। तो यानी यहाँ से थीटा का मान कितना हो गया, तो थीटा का मान हमारा तीस हो गया, ठीक है। थीटा का मान कितना हो गया, तीस हो गया। अब जहां जहां हमारा ये क्वेश्चन बोला गया है ना, वहां वहां पर हम वही काम करेंगे, ठीक है। हमने कहा कोई बात नहीं, चीज़ें हमें समझ में आ गई हैं। यहाँ पर साइन का पावर कितना है, तो साइन का पावर फोर और ये हो जाएगा हमारा थर्टी डिग्री, प्लस यहाँ पर हो जाएगा कॉस का पावर फोर और फिर कितना हो जाएगा थर्टी डिग्री, ठीक है। यानी इसका आधा, समझ गए मेरी बात को। टू थीटा का मान अगर साठ है तो थीटा का मान इतना हो जाएगा, फिर one minus two into sine square, ठीक है, और ये हमारा कितना है थीटा का तीन गुना, यानी यहाँ तीस का तीन गुना कितना हो जाएगा, तीस का तीन गुना मेरे भाई नब्बे हो जाएगा, और इंटू यहाँ पर बोलेंगे कॉस स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो ये भी हमारा तीन थीटा है, यानी यहाँ तीस का तीन गुना कितना हो जाएगा, तो नब्बे हो जाएगा, ठीक है। यार ये तो प्लस आना चाहिए बीच में, मतलब आप लोगों का आंसर कैसे आ रहा है ये बताना जरा, मुझे तो सवाल में थोड़ी सी गड़बड़ नजर आ रही है, मुझे सवाल में यार बड़ी गड़बड़ आ रही है नजर। नहीं आ सकता आंसर, क्यों नहीं आ सकता ये बताओ। चलो आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो तो हमने यहाँ पर क्या बोला दोस्त, साइन थर्टी। अब साइन थर्टी कितना होता है तो एक बटे दो, और एक बटे दो का पावर कितना लेना है, चार लेना है। यहाँ पर अगर आप बोलोगे कॉस थर्टी, कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बटे दो, और उसका पावर लेना है चार लेना है। यहाँ पर हम वन लेंगे माइनस। अब यहाँ जैसे करोगे ना तो आप देखो साइन 90 की वैल्यू वन होती है, लेकिन कॉस 90 की वैल्यू शून्य होती है, यानी ज़ीरो होती है। और ज़ीरो से यहाँ पर इस पूरे संख्या को गुना करेंगे तो ये कितना बना देगा, ज़ीरो बना देगा, यानी ज़ीरो हो जाएगा। और वन माइनस ज़ीरो का मतलब ही कुछ बनता नहीं है, यहाँ पर रहेगा तो वन ही, यानी आप इस पूरे संख्या को नीचे हटा सकते हैं, कोई टेंशन नहीं। यानी अल्टीमेट आपको इसकी वैल्यू बतानी है, इसकी वैल्यू बतानी है तो वन रखा और दो का पावर चार यानी सोलह हो जाता है। उसी तरीके से रूट थ्री को आप यहाँ पर पहले देखोगे तो रूट थ्री का पावर यहाँ कितना है, फोर है मेरे भाई, यानी रूट थ्री को आपको चार बार गुना करना है। तो रूट थ्री को दो बार गुना करने पे तीन आ जाता है, फिर तीन का और स्क्वायर लगा देंगे तो नौ हो जाएगा और नीचे में हमारा सोलह आ जाएगा। तो बोलेंगे सर दस बटे सोलह, यानी यहाँ पर आंसर कितना आना है, पाँच बटे आठ। जितना सब्र और पेशेंस रखेंगे आंसर उतना बढ़िया तरीके से आएगा, पाँच बटे आठ। ठीक है, समझ में आ गया बात यहाँ पे। तो ये जो फोर साइन स्क्वायर दिया गया था तो असल में हमने यहाँ पर क्या किया, इसी संख्या को टू थीटा मान लिया ताकि उसका आधा यहाँ किया जा सके और फिर इसका तिहाई किया जा सके, तीन गुना किया जा सके। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी फॉर बोल भी दो इज द करेक्ट आंसर. ठीक है, बी फॉर बोल दो ना, एक बार बोल दो बस, एक ही बार तो बोल दो कि भैया हमारा सिलेक्शन हो जाएगा बस। ठीक है, एक ही बार तो बस बोलना है। समझ गए? आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी उसी प्रकार का है और सवाल में यहाँ क्या कहा गया है तो सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू दी गई है, देखिए सही से, और आपसे यहाँ पर कहा गया है कि कॉसेक थीटा प्लस थर्टी का मान बताइए कितना होगा। बहुआ सवाल है, ये तो आसान सवाल है, ये तो हो जाएगा, बताओ। ठीक है, बी फॉर बड़की बहू इज द करेक्ट आंसर, बहुत शानदार। सर तेईस सितंबर को ब्रह्मास्त्र की बुक ऑर्डर की थी, अभी तक नहीं आया। मेरे भाई पहुंच जाएगा, परेशान मत हो, यहाँ पे आराम से किताब आपके पास पहुंचेगी। ठीक है, ऑर्डर किया है तो आएगा आपके पास। एक बार मैं बाकी बात कर लूँगा कि क्या है, क्यों तक तो किताब आपके पास नहीं पहुंची है। ठीक है भाई, चलिए बहुत बढ़िया, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए आप लोग। सेक स्क्वायर की वैल्यू दी है और आपसे यहाँ पर कोसेक का मान पूछा गया है, बताइए सर शॉर्टकट बताइए। मेरे भाई जीवन में है ना हर चीज़ का शॉर्टकट नहीं होता है, इस बात का ध्यान रखो कि लाइफ में आप हर चीज़ का शॉर्टकट ही बोल रहे हो। अगर मानो मैंने आपको पहला सवाल कराया, जब मैंने सबसे पहला क्वेश्चन कराया ना, बच्चों का कमेंट आया इतना बेसिक। अरे भाई हम आपको यही बात बोलते हैं कि हम बेसिक से लेकर हाई लेवल तक लेके चलेंगे, इस बात को समझिए। यहाँ पर क्यों हम आपको बेसिक बताते हैं ये बताइए। हम भी तो शॉर्टकट लपेट सकते हैं ना यार, जब ऑलरेडी हम सीजीएल में सेलेक्टेड हैं, ऑलरेडी हमारे खुद के स्कोर 227 है मैथ में 200 में, ठीक है, आज तक इतने बच्चों को इंस्पेक्टर बना चुके, तो क्या आपको लगता है बेसिक के माध्यम से ही वो बने होंगे? लेकिन आपको सिखाना है, खुद मुझे यहाँ नहीं सीखना है आके कि यहाँ पर मैं सवालों को करके और एकदम ऐसे भांज के चले जाएं, दो सेकंड में आंसर आ जाए। मेरे भाई वो मेरे लिए फ़ायदेमंद हो सकता है उस लेवल पे पहुँचने के बाद, लेकिन अभी हम आपको जो है, मेरा जो फोकस है वो आपको सिखाना है, आपके पेपर के लिए प्रैक्टिस कराना है। तो इसी वजह से आपको बेसिक प्लस थोड़ा सा स्मार्ट अप्रोच बेहतर है तो ज़्यादा अच्छा है, चीज़ों को आप समझ पाएंगे, समझे यहाँ पे, ठीक है। और दूसरी बात, जीवन में हर जगह शॉर्टकट पे मत रहा करो मेरे दोस्त। जीवन में भाई साहब कामयाबी मिलती ही उसी को है जो मेहनत करना जानता है, शॉर्टकट वाले को कामयाबी नहीं मिलती। और जितना शॉर्टकट जहां पर मारोगे ना, नुकसान उतना ही ज़्यादा होता है, इस बात को ध्यान दो। आप मुझे बता दो कि मुझे टीचिंग में सबसे टॉप पर जाने के लिए, सबसे टॉप का मतलब यहाँ रैंकिंग वैंकिंग से मतलब नहीं, आप सभी के दिलों में टॉप वन पर जगह बनाने के लिए क्या शॉर्टकट अपनाना चाहिए? यही ना कि मैं मेहनत करूँ, मैं यहाँ पर डेली आऊँ, मैं क्लासेस लूँ, बेहतर कंटेंट आप लोगों को दूँ। तो जब आप मुझसे मेहनत की उम्मीद करते हैं तो फिर मैं आपसे मेहनत की उम्मीद क्यों ना करूँ, ये बताइए। जिंदगी में कोई भी काम आप करते हैं तो उसमें यहाँ पर आपका मेहनत, आपके कामयाबी, आपकी मेहनत आपकी मुकद्दर को डिसाइड करती है, शॉर्टकट नहीं करता मेरे भाई, इस बात का ध्यान रखिए। आ जाइए, अब सेक की वैल्यू अगर हम बात करते हैं, दोनों साइड रूट करते हैं, दोनों साइड अगर हम रूट करेंगे तो हमारा सेक थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, चार का रूट हमारा दो हो जाएगा और यहाँ पर ये तीन हो जाएगा। अब खुद सोचो ये सेक के कौन से वाले वैल्यू का कितना का वैल्यू का मान है, ये दो बटे तीन कहाँ से आ गया, उड़ के तो नहीं आया। आपको एक बार टेबल लेके चलता हूँ, सेक वाले टेबल में, ये सेक में देखते रहना, ठीक है। और अगर हम सेक में बात करें तो रूट थ्री इसको कितनी बार में काटेगा, रूट थ्री बार में, तो दो बटे रूट थ्री कितने डिग्री पर है, दो बटे रूट थ्री हमारा थर्टी डिग्री पर है। कितने डिग्री पर है भाई मेरे, तो थर्टी डिग्री पर है। यानी असल में ये जो वैल्यू आया है दो बटे रूट तीन, ये हमारा सेक थर्टी का मान है। कितने का मान है, सेक थर्टी का, यानी थीटा की वैल्यू हमारी कितनी है, तो थीटा की वैल्यू हमारी तीस है।
अब थीटा की वैल्यू अगर हमारी तीस है तो सवाल में हमसे पूछा क्या है, तो हम बोलेंगे सर सवाल में हमसे यहाँ पूछा है कॉसेक साठ डिग्री। कॉसेक साठ का मतलब साइन साठ का उल्टा, यानी यहाँ पर <clears throat> एक तरीके से बात करें तो यहाँ कॉसेक साठ पूछा है तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो बटे रूट तीन हो जाएगी। यानी सवाल में जो दिया था असल में उत्तर भी यहाँ पर क्या है, वही है। ऑप्शन नंबर बी फॉर बोल भी दो, ठीक है, इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। आ जाइए, तो एक और क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क हमने दे दिया है। इस क्वेश्चन को आप लगाएंगे, telegram से pdf इसकी डाउनलोड करेंगे। साइन थीटा का मान आपको दिया गया है यहाँ पर इतना, और आपसे यहाँ पर मेरे भाई पूछा गया है कि x का मान कितना होगा। हालांकि x का कोई मान नहीं होता है, बट फिर भी यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। आ जाइए, ये वाला क्वेश्चन बताइए इसका आंसर कितना होगा। थोड़ा सा बढ़िया सवाल आप लोगों के लिए, CGL तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस का पूछा गया सवाल है। आंसर बताइए, ठीक है, आंसर बताइए। बोलेंगे सर देखो cos square theta divided by इतना बराबर हो गया हमारे तीन के, तो हमसे टेन प्लस कॉसेक का मान पूछा गया, बताइए। और साथ के साथ दोस्त वीडियो को लाइक भी करते रहिए, ठीक है। सिक्स पॉइंट टू बैच कल से स्टार्ट होगा मेरे भाई आपका। सौम्या रंजन कल की वीडियो अगर आप देख लेते जो आपके एप्लीकेशन पर डला है तो शायद आप यहाँ क्वेश्चन नहीं करते। कल से आप लोगों का सिक्स पॉइंट टू बैच मेरा मैथ्स का स्टार्ट होगा, ठीक है। बताइए, हमने कहा सर देखो इसकी वैल्यू हमारे तीन के बराबर है तो इस पूरे का मान कितना होगा। कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर इस पूरे को ले जाकर किसके साथ गुना कर दो, तीन के साथ। तो हम यहाँ क्या बोलेंगे, हम यहाँ ये बोलेंगे सर कॉस स्क्वायर थीटा बराबर बोलेंगे तीन इंटू कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है। ये तीन हर किसी के साथ मल्टीप्लाई होने वाला है। तीन into cot square theta plus यहाँ पर हो जाएगा तीन इंटू साइन स्क्वायर थीटा और माइनस हो जाएगा हमारे किसके, तो माइनस हो जाएगा हमारे तीन के। और हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, और यहाँ पर हम कुछ कर सकते हैं क्या बताओ, कॉट स्क्वायर हो गया, साइन स्क्वायर हो गया। मेरे भाई यहाँ देखो बदलना है ना, मतलब घोर पाप कहलाएगा मुझे जहाँ तक लगता है। बाकी अगर बदलना है तो आप इसको आइडेंटिटी के माध्यम से बदल सकते हो। आप यहाँ पर कॉस को कॉस अपॉन साइन में बदल कर कर सकते हो, लेकिन कोई फायदा है नहीं। तो एक काम करो, ऐसे मत लिखो और इसको कुछ करो मत ऐसे। आप यहाँ पर देखो बोला गया थीटा जीरो से बड़ा है, नब्बे से छोटा है, यानी थीटा का मान तीस हो सकता है, पैंतालीस हो सकता है, साठ हो सकता है। ये तीन मान हो सकते हैं या इसके बीच में कोई मान हो सकता है। आप यहाँ पर सेटिस्फाई करने की कोशिश करो कि वैल्यू कौन सी होगी, ठीक, क्योंकि आपको यहाँ टेन प्लस कॉसेक बताना है। एक और बात अगर हम आपको बताएं तो आप बाई ऑप्शन भी यहाँ पर जा सकते हो। देखो अगर मानो वैल्यू थर्टी होती तो टेन थर्टी की वैल्यू वन बाई रूट थ्री होता, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो कोसेक थर्टी की वैल्यू यहाँ पर कितनी हो जाती, ठीक है, तो कॉसेक थर्टी की वैल्यू मेरे भाई टू अपॉन वन हो जाता। तो ये two root three plus one यानी ये तो बनेगा नहीं, थर्टी पर तो बात बनेगी नहीं। अगर हम साठ की बात करते हैं, टेन सिक्सटी का वैल्यू हमारा कितना हो जाता है, रूट थ्री हो जाता, और कॉसेक सिक्सटी की वैल्यू कितना हो जाता, तो दो बटे रूट तीन हो जाता। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो root three into root three three, three plus two five, five upon root three, और फाइव अपॉन रूट थ्री को हम क्या कह सकते हैं, तो फाइव अपॉन रूट थ्री को मेरे भाई यहाँ पर पाँच इंटू ऊपर और नीचे रूट थ्री से गुना करो तो ऊपर रूट थ्री और नीचे रूट थ्री इंटू थ्री ये हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो सकता है इसका आंसर। अब देखोगे यहाँ पर तो मैंने ऊपर पता भी नहीं किया कि थीटा का मान कितना है, ठीक है, मैंने यहाँ पर पता करने की कोशिश भी नहीं की कि थीटा यहाँ पर तीस है, थीटा यहाँ पैंतालीस है, यहाँ साठ है, ऊपर वाले का मैंने कोई उपयोग नहीं किया। बोलोगे सर आपने ऐसा क्यों किया? देखो मुझे यहाँ पर टेन और कॉसेक का मान पता करना था, इसकी वैल्यू तीस हो सकती है, पैंतालीस हो सकती है, साठ हो सकती है। जब मैंने यहाँ तीस रखा तो जो वैल्यू आई थी वो ऑप्शन में नहीं दिया गया था, ठीक है। जब हमने यहाँ पर साठ रखा तो हमारी वैल्यू आ गई five root three upon three जो कि ऑप्शन में दिया गया है। और जब हम नब्बे रखेंगे तो भी हमारा बहुत बड़ा इरेशनल नंबर बनेगा जो कि बहुत घटिया और बेकार सा होगा। इसीलिए यहाँ पर हमने कहा कि अगर साठ रखने पर एक ऑप्शन मिल रहा है यानी पक्का यहाँ साठ इस पर सेटिस्फाई होगा। हालांकि ये थोड़ा सा फर्जी टाइप तरीका हो जाता है और ये हम तब अपनाते हैं जब हमारे पास आखिरी के दस सेकंड या पंद्रह सेकंड बचे हो और उतने देर में हमें सवाल को सॉल्व करना हो। फिर हम बैठकर यहाँ ऊपर वाले को वेरीफाई नहीं करते, फिर हम सीधा साठ को यहाँ रखते हैं, देखते हैं ऑप्शन ये आया है, बी हमारा मिल रहा है तो बी टिक कर देते हैं। और बाकी अगर आपके पास समय है तो आप आराम से क्या करिए कि पहले यहाँ पर थीटा बराबर कितना ले लीजिए, थीटा बराबर साठ ले लीजिए और साठ लेकर आप इसमें सेटिस्फाई करिए, ये सेटिस्फाई हो जाएगा। उसके बाद थीटा की वैल्यू साठ रखकर आप आंसर निकालिए तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी आएगा भाई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सीजीएल ग्यारह अप्रैल दो हज़ार बाईस, आंसर बता दीजिए दोस्त इसका आंसर कितना होगा। कॉस की वैल्यू आपको यहाँ दी गई है बहुत ही अच्छे तरीके से कि कॉस ए माइनस बी की वैल्यू हमारी है, सेक की वैल्यू हमारी दी गई है और हमसे कहा है कि एंगल बी का मेजरमेंट कितना होगा, ठीक है। <laughs> नेहा दर्शना कहती हैं सर आज हम भी अपना ब्रेकअप कर लिए पीके से। <laughs> गजब हाल है भाई साहब। सर कट ऑफ बहुत हाई गया है, क्या करें? पढ़ाई करो मेरे भाई, पढ़ाई करो और क्या करोगे बताओ। ऐसा थोड़ी है, एक बात बताओ कि दस हज़ार लोगों को नौकरी देनी है और सरकार ने आठ हज़ार लोगों को नौकरी दे दिया और दो हज़ार ऐसे ही रख दिया, नहीं है ना। कट ऑफ आई गई है तब भी तो जितनी वैकेंसी है उतने तो लोगों को सिलेक्शन मिलेगा ही मिलेगा। सीजीएल में कट ऑफ कितना भी हाई चला जाए, अगर नौ हज़ार वैकेंसी आई है तो जो शुरू के जो टॉप नौ हज़ार लोग होंगे उनको तो मेरे भाई सिलेक्शन मिलेगा ना। ऐसा तो नहीं होगा कट ऑफ को हाई कर दिया जाएगा, हज़ार लोगों को लेके आ जाएगा और आठ हज़ार लोगों को पीछे के दरवाजे से एंट्री दे दी जाएगी।
बच्चे इस बात को मान लो कि आज के समय में बच्चे होशियार हैं, जागरूक हैं, पढ़ाई कर रहे हैं। उनको अच्छे से एक बात समझ में आ गया है कि एमटीएस का मतलब एमटीएस नहीं होता, ठीक है। और एसएससी भी बोलती है अब हम वो एमटीएस नहीं है जो लिबिर लिबिर करते थे, अब हमको चाहिए फुल इज्जत। तो बढ़िया सवाल सेट करती है, बढ़िया सवाल में ही बच्चों का लेवल ऐसा है जो बढ़िया परफॉर्मेंस मारते हैं, और बढ़िया परफॉर्मेंस मारने के चलते थोड़ा सा कट ऑफ जो है आपको ऊपर जाता ही जाता है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन भी एक फैक्टर हो जाता है ना भाई। जब इतने शिफ्ट में पेपर होते हैं तो नॉर्मलाइजेशन भी होता है, और नॉर्मलाइजेशन होता है तो किसी शिफ्ट में बहुत ज़्यादा नंबर, किसी शिफ्ट में बहुत कम नंबर, तो इस वजह से कट ऑफ पर उसका डायरेक्ट प्रभाव कहीं ना कहीं पड़ता है, ठीक है। तो इस पे आप एक तरीके से कह नहीं सकते। अगर आप सीएचएसएल की ही बात करेंगे तो इसके पिछले के पिछले बार सीएचएसएल का कट ऑफ लगभग 160 के करीब में गया था, लेकिन अगर आप इस बार की बात करोगे तो सीएचएसएल का कट ऑफ देखो कितना कम गया है। तो उस साल हुए नॉर्मलाइजेशन पर, उस साल आए वैकेंसी पर कट ऑफ डिपेंड करता है, ठीक। वैकेंसी ज़्यादा है, कट ऑफ कम जाती है। अब जैसे इसी बार आप देखो कि इस बार आपकी वैकेंसी जो सीजीएल में आने वाली है लगभग 25,000 के करीब में आने वाली है, या उससे ज़्यादा हम कह सकते हैं। जब हमारे पास इतनी ज़्यादा वैकेंसी आएगी तो अगर इस बार का प्री का पेपर होता ना तो आपका कट ऑफ बहुत डाउन जाता। क्यों कट ऑफ डाउन जाता? क्योंकि जब हम ज़्यादा लोगों को सेलेक्ट करना है तो हम कट ऑफ को कम रखेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की एंट्री ले पाएँ। लेकिन अगर मान लीजिए कि जैसे इसी कमरे में दस लोग बैठे हैं और मुझे किसी एक को सेलेक्ट करना है तो मैं उसको सेलेक्ट करूँगा जिसका स्कोर सबसे हाईएस्ट होगा। लेकिन अगर मुझे सात लोगों को सेलेक्ट करना है ना तो मैं उसको सेलेक्ट करूंगा जिसमें से टॉप सात लोगों को सेलेक्ट करूंगा। उस टॉप सात लोगों में ऐसा हो सकता है पहले वाले का स्कोर बहुत ज़्यादा हो सकता है, सातवें का बहुत थोड़ा कम भी होता है। तो उस हिसाब से आप एक तरीके से एंट्री को देख सकते हैं। पहले वाले का अगर स्कोर 190 है मानो 200 में, तो यहाँ कट ऑफ 190 पे जाएगी। लेकिन अगर मुझे सात लोगों को लेना है और जो सातवां व्यक्ति है उसका यहाँ पर मार्क्स 120 है तो कट ऑफ 120 पे जाएगी। तो वैकेंसी भी बहुत बड़ा एक फैक्टर करता है कि कितने लोगों का चयन होने वाला है और कितने लोगों का हम सिलेक्शन लेने वाले हैं। आप लोग जो है बस अपने मन में दृढ़ निश्चय लेकर चलिए कि आपको पढ़ना है। आज मेरे भाई कंपटीशन हर जगह पे है। आज आपका ऑनलाइन में कंपटीशन है, आपके अपने दोस्त, आपका अपना भाई, आपका अपना रूममेट, हर कोई आपको कम्पीट कर रहा है। मैं ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ, बिलीव करिए ऑफलाइन में खतरनाक कंपटीशन है। ऑनलाइन के बच्चों को तो मैं देख नहीं पाता हूँ, सामने से मैं उनसे मिल नहीं पाता, ठीक है। हाँ बस पता होता है आप वहाँ पढ़ रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, मैं आंसर दे रहा हूँ, यहाँ मैं पढ़ा रहा हूँ, बस उतना। ऑफलाइन में मेरे सामने बच्चे बैठे होते हैं, क्वेश्चन देता हूँ ना बोर्ड पे, तो कुछ तो ऐसे होते हैं कि अगर मैं क्वेश्चन नंबर चालीस पे हूँ तो वो पचास पे है, मेरे से भी दस सवाल आगे होते हैं और मेरी ही शीट के क्वेश्चंस में आगे होते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे होते हैं यहाँ पर जिनको वो भी समझ में नहीं आता जो मैंने कराया, और कुछ तो ऐसे होते हैं जो धीरे धीरे मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है, कि लेवल उनका उतना अच्छा नहीं है, लेकिन मेहनत करके वो बहुत आगे तक जा सकते हैं। तो बहुत फ़र्क होता है, डिपेंड होता है यहाँ पे। वहाँ भी अगर मैं आज के समय में बात करूँ तो ऑफलाइन जो है एक तरीके से जो बच्चों का लेवल वहाँ पर मैं देखता हूँ, जिस तरह के वो डाउट लेकर आते हैं, तो कंपटीशन वहाँ भी आई है।
बच्चा तत्पर है, बारह बारह घंटे, तेरह तेरह घंटे बैठ के पढ़ता है। लाइब्रेरी में अगर मैं वहाँ पर बात करूँ, सिटिंग में उनकी जब मैं देखता हूँ, ठीक है, आंखों के नीचे काला, मैंने कहा रात को सोया नहीं क्या? अरे नहीं सर, लाइब्रेरी में चार पांच दोस्त थे, चाय पी पी के पढ़कर पूरी की पूरी रात बिता दी सर, पूरा अलजेब्रा खत्म कर दिया। तो मेरे भाई कंपटीशन है कहाँ, कोई छोड़ रहा है आपके लिए कंपटीशन, ये बताओ। आठ महीने एक बच्चे को आए हुआ ऑफलाइन में, एक बच्चा बता रहा था अपनी कि सर आठ महीने मुझे यहाँ पर आए हुए हैं और आठ महीने में राइट now उसका जो स्कोर आ रहा है वो एक सौ तीस, एक सौ चालीस आ रहा है। वो अगले चार पाँच महीने में क्या लगता है आपको, डेढ़ सौ, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर प्लस आराम से स्कोर करेगा, क्योंकि मेहनत होती है, लगन होती है, ठीक है। अक्सर बच्चे पिट जाते हैं, जीएस के मैटर में पिट जाते हैं, ठीक है, जीएस को थोड़ा हल्के में ले लेते हैं, वोकैबुलरी को हल्के में ले लेते हैं। अब छोटी छोटी चीज़ों को हल्के में लोगे तो पेपर भी तो भाई तुम्हें हल्के में लेगा ना यार, समझो इस बात को। तो थोड़ा थोड़ा ध्यान रखा करो, आप अपना पूरा का पूरा रणनीति बनाओ। मैं हमेशा कहता हूँ आपका कि चाणक्य की वो नीति याद रखना कि वो नीति सिर्फ आप पर नहीं, हर किसी पे लागू होती है, साम दाम दंड भेद। आप अपने पेपर के लिए सभी चीज़ों को तैयार करिए, आप देखिए कि आपको कितनी वोकैबुलरी आती है, आप देखिए कि आपको कितना जीएस आता है, आप सभी चीज़ों के बारे में एक प्रॉपर रूटीन में तो लेकर आइए, शेड्यूल तो बनाइए, पढ़िए तो सही, ठीक है, तभी तो मज़ा आएगा ना। पढ़ेंगे ही नहीं तो कहाँ से फ़ायदा होगा। फिर तो चाहे आप कितना भी रोना रोले, सर कट ऑफ हाई चला गया, सर वैकेंसी कम आ गई। मेरे भाई मैं चीज़ों से फ़र्क ही नहीं करता था, कट ऑफ क्या गई है, वैकेंसी क्या गई है। कारण बहुत सिंपल है, मेरे बदलने से चीज़ें नहीं बदलने वाली है। आप देख लीजिए यहाँ पर कि क्या बदलने से किसी के सीजीएल का जो ये नया पैटर्न आया बदल सकता है, नहीं बदल सकता है। आपको पढ़ना है, आपको उसी के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना है। अब या तो दो ऑप्शन है, बैठ के यहाँ पर ज़मीन के बढ़िया से रो लो, दस लोगों के पास चले जाओ, भटक लो, क्योंकि मैं देखता हूँ, ठीक है, चार पांच बच्चे जिनको दुनियादारी से मतलब नहीं होती है ना, आते हैं, अरे सर पता है आपको सर कटअप बहुत हाई चला गया, अरे सर पता है आपको ऐसे ऐसे हो गया, सर पता है आपको, अरे भाई पता मेरे को सब कुछ है, तू पढ़ लेना भाई, क्या मतलब है तेरे को इन चीज़ों से यार। क्या ये सब पंचायत करने से, क्या ये सब चीज़ें करने से तुम्हें तुम्हारे हिस्से की नौकरी मिलने वाली है? फिर फालतू का पंचायतगिरी क्यों करते हो? तुम्हें तुम्हारा सिलेबस पता है, तुम्हें तुम्हारा पैटर्न पता है, तुम्हें तुम्हारी चीज़ें पता है, तो कायदे से बैठ के पढ़ लो। ये पंचायत में क्यों रखे पड़े हो, क्या फ़ायदा रखा हुआ है? ऐसा लगता है पूरे दुनिया का भार आप ही लेके बैठे हैं। मेरे भाई अगर नौ हज़ार की वैकेंसी आठ हज़ार हो जाएगी ना, तो अगर एक डेडिकेटेड बंदा है तब भी वो अपने हिस्से की नौकरी लेकर जाएगा, ज़रूर जाएगा। ये गलत है, ये मैं ऐसा नहीं कह रहा कि ये गलत नहीं है, बिल्कुल गलत है, लेकिन उस चीज़ के पीछे इतना ज़्यादा अपना समय बर्बाद करना ये तो और ज़्यादा गलत है।
ठीक है, <clears throat> आ जाइए, कॉस की वैल्यू हमारी इतनी दे रखी है। अब कॉस की वैल्यू हमारी इतनी दे रखी है तो हम क्या बोलेंगे, बोलेंगे sir cos A minus B बराबर हो जाता है यहाँ पे रूट थ्री बटे दो के। अब ये रूट थ्री बटे दो कॉस के कितने डिग्री का मान है, तो हम बोलेंगे सर ये हमारे कॉस के थर्टी डिग्री का मान है। ठीक है, कॉस के कितने का मान है, तो कॉस के थर्टी डिग्री का मान है। ये जो हमारा कॉस है और जो हमारा कॉस है बराबर हो जाएगा, तो हम क्या बोलेंगे, ए माइनस बी की वैल्यू हमारा थर्टी बोलेंगे। कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम यहाँ बात करते हैं सेक को लेकर, तो सेक की वैल्यू, सेक ए की वैल्यू हमारी कितनी दे रखी है भाई, तो सेक ए की वैल्यू हमारी दे रखी है दो, और ये सेक ए की वैल्यू हमारी दो दे रखी है, तो ये कितने पर दे रखा है बताओ, कौन से ऐसे सेक थीटा का मान दो होता है। ठीक है, यानी अगर हम बात करें कॉस इसका उल्टा वन बाई टू तो कितना साठ डिग्री हो जाएगा। तो हम यहाँ बोलेंगे सर अगर सेक ए की वैल्यू दो है, यानी ये हमारा किसके करीब में है, तो ये हमारा सेक साठ है, यानी ए की वैल्यू कितना हो जाएगा सर, तो ए की वैल्यू हमारा साठ हो जाएगा। अब अगर ए की वैल्यू साठ है तो आप यहाँ रखिए ना, ए की वैल्यू साठ है तो आप यहाँ रख दीजिए इस वाले इक्वेशन में और लेकर आइए, तो बोलेंगे सर साठ माइनस बी बराबर कितना हो जाएगा, साठ माइनस बी बराबर हो जाएगा हमारे तीस के। तो हम यहाँ बोलेंगे बी को राइट में भेजिए, थर्टी को इधर भेजिए, तो बी की वैल्यू हमारी आ जाएगी तीस। या कॉमन अंडरस्टैंडिंग की बात है कि साठ में से तीस घटाएंगे तो तीस आएगा। आपको आपके ए का भी वैल्यू पता चल चुका है कि साठ होगा, आपको बी का भी वैल्यू पता चल चुका है तीस होगा। क्वेश्चन में यहाँ बी का मान पूछा गया है तो बी का मान तीस है, यानी ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है is the correct answer हो जाएगा। छोटी छोटी चीज़ों पर फोकस किया करो भाई, दूसरों की पंचायत में और बाकी चीज़ों में थोड़ा कम इन्वॉल्व हुआ करो। देखो जो चीज़ें गलत हैं वो गलत हैं, उसके लिए भी हम तरीके से काम कर सकते हैं। वैकेंसी कभी कम आ गई, ट्विटर कैंपेन चल सकता है और भी है, उसके लिए तो हम खड़े हैं ना। लेकिन कुछ बच्चे एकदम ऐसे हो ही जाते हैं कि खाली उनको पंचायत से मतलब होता है, कौन से वाले सर क्या बोल दिए, कहाँ क्या मसाला चल रहा है, कहाँ पर क्या मिर्चा चल रहा है, ठीक है, कहाँ पर कौन सी वीडियो आ गई यहाँ पे, बस इन्हीं चीज़ों में पूरा टाइम भटकते रहेंगे। अरे इन सबको छोड़ छाड़ के आप ये देखो कि हाँ बढ़िया कहाँ क्लासेस चल रही हैं, कहाँ मेरे फ़ायदे की बात है, मेरा सिलेबस कितना बाकी है, मुझे कितना पढ़ना है और मुझे अपने हक की नौकरी कैसे लेनी है, बस that's it. फालतू के गॉसिप में क्यों पढ़ना यार, ठीक है। तो इन चीज़ों पर फोकस ना करें आप। यहाँ आ जाइए, तो ये आपका होमवर्क है, आप इस होमवर्क में ये क्वेश्चन को लगाइएगा, पढ़िएगा बढ़िया तरीके से। यहाँ पर देखिए कॉस की वैल्यू दी गई है और साइन का वैल्यू दिया गया है और आपसे यहाँ पर एक्स और वाई का मान पूछा है, बना लीजिएगा, ठीक है। एक प्यारा सा क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ये क्वेश्चन आपका बोला गया है टेन स्क्वायर ए माइनस इतना माइनस इतना बराबर है आपके जीरो के, तो हमसे यहाँ पर इसकी वैल्यू पूछी गई है, बताइए। सीजीएल 20 अप्रैल 2022 का ये क्वेश्चन है आपका, बताइए वैल्यू कितना आएगा।
ठीक है, आपने कहा सर देखो यहाँ पर वापस ए की वैल्यू 0 से 90 के बीच में है, यानी ए की वैल्यू हमारे 30 भी हो सकती है, 45 भी हो सकती है और हमारी 60 भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। जब बात आती है यहाँ पर tan को लेकर ना, तो हम यहाँ पर कितना वैल्यू लेंगे, 60 लेंगे तो ज़्यादा हमारे लिए सही रहेगा। ठीक है, यहाँ पर 60 ले ले तो ज़्यादा सही रहेगा। Tan square A minus six tan A plus नब्बे, नाइन बराबर ज़ीरो। अगर हम लेते हैं तो सारा तो सारा हमारा रूट ही बन जाना है। अगर मान लो यहाँ पर हम 60 लेंगे तब भी रूट बनेगा। यहाँ पर हम इस पर डायरेक्ट वैल्यू रखेंगे ना तो हमारा मज़ा नहीं आएगा, बात बनेगी नहीं यहाँ पर। ये हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन सकता है, ये हमारा क्या बन सकता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन सकता है। बताइए यहाँ पर कितना वैल्यू आएगा। किरण कुमारी इसका आंसर डी दे रही हैं, परिधि जोशी इसका आंसर सी दे रही हैं। बताइए इसका आंसर कितना होगा, बताइए। Six cot A plus eight root ten cos A का मान पूछा गया और ये आप तभी बता पाएंगे जब आपको ए का मान पता होगा। बताइए, दे दे आप लोगों के लिए होमवर्क एक क्वेश्चन ये भी। देखो ये बहुत ही सिंपल है, अगर आप यहाँ देखोगे ना तो आप यहाँ छोटी सी बात को समझो, ठीक है, कि क्वेश्चन में क्या है। अगर मान लो यहाँ पर एक छोटा सा बात अगर हम बात करते हैं, ज़्यादा नहीं बोलेंगे, हम यहाँ बोलेंगे कि अगर हमारा ये जो टेन ए है ना, अगर हमारा यहाँ टेन ए का वैल्यू अगर हम तीन ले लेते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, तो यहाँ बोलेंगे सर तीन का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, माइनस सिक्स इंटू थ्री हो जाएगा और प्लस यहाँ पर कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो नौ जमा नौ अठारह और अठारह में से अठारह चला गया तो हमारा जीरो आ जाएगा। हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। बोलोगे सर आपको कैसे पता चला कि टेन ए की वैल्यू हमारी कितनी थी, तो टेन ए की वैल्यू सर हमारी थ्री थी। मेरे भाई मैंने कहा ही आपसे कि अगर आप यहाँ इस क्वेश्चन को स्पेशल पता है क्या बनाता है, इस क्वेश्चन को स्पेशल इसकी वैल्यू बनाता है। बहुत बच्चे यहाँ सोच रहे होंगे कि यहाँ तीस बनेगा, पैंतालीस बनेगा या साठ बनेगा, बट मैंने आपसे यहाँ पर ये कहा ना कि देखो ये टेन ए है यानी यहाँ रूट आएगा, क्योंकि तीस पर भी रूट आता है, पैंतालीस पर भी रूट आता है, साठ पर भी रूट आता है और कोई दूसरा टर्म है नहीं जिसके पास रूट है, यानी यहाँ पर ये तीन वैल्यू तो कदापि नहीं हो सकती हैं, इस बात का ध्यान रखिए। इसलिए मेरे भाई नहीं हो सकती हैं क्योंकि रूट आएगा और रूट हमारा कभी जीरो के बराबर नहीं होगा। तो मैंने कहा यार फिर इस क्वेश्चन को क्वाड्रेटिक इक्वेशन के माध्यम से सॉल्व करो।
आप यहाँ टेन को मान लो टी, तो हम बोलेंगे सर ये टी स्क्वायर हो जाएगा, माइनस हो जाएगा हमारे सिक्स टी के और प्लस हो जाएगा हमारे नाइन के, बराबर हो जाएगा किसके, ज़ीरो के। हम यहाँ देखेंगे कौन सी ऐसी दो संख्या देखो यहाँ पे, तो बोलेंगे टी स्क्वायर माइनस यहाँ पर तीन टी माइनस यहाँ पर तीन टी और प्लस हो जाएगा हमारा नाइन बराबर हो जाएगा ज़ीरो के। यानी इन दो को जोड़ने पे माइनस सिक्सटी आएगा और गुणा करने पे प्लस नाइन। अगर हम लेंगे तो t into t minus three हो जाएगा और यहाँ लेंगे तो माइनस तीन इंटू टी माइनस थ्री हो जाएगा, बराबर हो जाएगा ज़ीरो के। फर्दर अगर हम देखें तो हम बोलेंगे सर टी माइनस थ्री का ये होल स्क्वायर है, क्योंकि टी माइनस थ्री एक ही है और एक टी माइनस थ्री इसका होल स्क्वायर बराबर जीरो, यानी टी की वैल्यू हमारी थ्री आ जाएगी। और असल में ये जो टी है ये क्या है, तो हम बोलेंगे सर टेन थीटा की वैल्यू हमारी कितनी है, तो थ्री है यहाँ पे। अब टेन थीटा की वैल्यू थ्री है, ठीक है, कोई बात नहीं यहाँ पर, लेकिन हम इसका उपयोग करके इसका आंसर कैसे लेके आएंगे, तो वही वाला फंडामेंटल। आप मुझे यहाँ पर ये बताइए टेन थीटा की वैल्यू थ्री यानी थ्री अपॉन वन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं तो क्या हम ऐसा ट्रायंगल बना सकते हैं, तो बना सकते हैं। ये ऊपर वाला वैल्यू परपेंडिकुलर होगा, नीचे वाला वैल्यू बेस होगा, और यहाँ पर हाइपोटेनस कितना <coughs> कितना होगा, तो रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर यानी हाइपोटेनस हमारा रूट दस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तो रूट दस हो जाएगा। अब हमसे ये क्वेश्चन बोला गया है तो हमने कहा ठीक है हम इसका आंसर बता रहे हैं। क्वेश्चन में हमसे कहा गया सिक्स कॉट ए, यानी यहाँ पर सिक्स इंटू कॉट का मान, कॉट का मान क्या हो जाएगा, वन अपॉन थ्री हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात, प्लस यहाँ पर एट रूट टेन और इंटू यहाँ कितना हो जाएगा, कॉस ए हो जाएगा। कॉस की वैल्यू बेस अपॉन हाइपोटेनस यानी यहाँ पर वन अपॉन रूट टेन हो जाएगा। ठीक है, तीन से हमने काटा कितनी बार में, दो बार में कट गया। रूट दस से हमने काटा रूट दस बार में, तो दो जमा आठ कितना हो गया, तो दो जमा आठ यहाँ दो प्लस आठ हमारा हो जाएगा दस, is the correct answer option number C, चांद के पार चलो करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए बात यहाँ पे। तो ऐसे सवालों को आप थोड़ा ध्यान देंगे। एक क्वेश्चन हमने जान के ऐसा रखा था जहाँ पर आप सोच भी नहीं पाते कि थीटा का मान क्या होगा, ना तीस ना पैंतालीस ना साठ, ताकि आपको ये भी समझ में आ सके कि असल में जब पेपर में ऐसा क्वेश्चन आता है तो वो क्वेश्चन कहीं ना कहीं उसका मकसद होता है आपसे इक्वेशन बनवाने का, कि आप इक्वेशन बनाइए, उसके आधार पर वैल्यू लेकर आइए और तब आप आंसर बताइए। ठीक है, तो आज के सेशन में हमारे तरफ से इतना था। थोड़ा कुछ नया पढ़ाने की आप लोगों की कोशिश है कि कुछ नया पढ़ाऊँ मैं, क्योंकि काफ़ी चीज़ें मैं आप लोगों को ऐसा करा चुका हूँ। सिमिलर पैटर्न पे मैं काम करना नहीं चाहता। जो टॉपिक्स मैं आपको साठ दिन साठ मैराथन में करा चुका हूँ या जिस तरीके के कंसेप्ट उसमें करा चुका हूँ, थोड़ा सा ऊपर हट के उससे अलग मैं कुछ नए तरीके पर काम कर रहा हूँ यहाँ पे कि कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन आ सकते हैं, इस प्रकार के, चाहे वो मैटर नहीं करता कि ये सेशन, सेशन कह रहा हूँ, ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है या ये क्वेश्चन बोरिंग है, बस मेरे लिए मैटर ये करता है कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपके पेपर में आ रहे हैं। क्योंकि जब आप पेपर दे के निकलोगे और जो बच्चा सीरियसली इस मैराथन को पचास दिन पचास मैराथन को अटेंड कर रहा है उसको वाकई में सेशन तक फ़ायदा होगा।